ओके डियर पार्टिसिपेंट्स वेलकम बैक वेलकम बैक वेलकम बैक आज हमारे पास ये तीसरी क्लास हमारी शुरू होने जा रही है और हम लोग अल्रेडी चार गंटे गुजार चुके हैं उसमें आप लोगोंने क्या कुछ सीखा और क्या कुछ आपका तजरुबा है वो त 50% अपने आप से सटिसफाइड हूँ इस वक्त राइट नाओ कि जो मुझको डिलेवर करना चाहिए था वो मैंने आप लोगों के साथ सबके साथ डिलेवर किया है अब आप लोग अपने अपने तरफ से जो है वो बताएंगे लेकिन मैं एक बात छोटी सी आप लोगों के स मैं इसलिए कहा रहा हूँ क्योंकि एनॉट्मेंट फिजियोलोजी का जितना व्यापक रूप है जितना वाइड इसकी नॉलेज है हमारे पास कुली दुनिया में इस वक्त वो उसके लिए 40 घंटे काफी नहीं है मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था आप लोगों को अच गई कि सेल की स्टडी करने में अगले सो गणते और लग सकते हैं तो फिर हम लोग पूरी नॉट्में और फिजियोलोजी ओ फिर वह भी ग्रॉस लेविल पर हम लोग बात कर रहे हैं तो it's not possible to cover all the contents of anointment physiology for physical activity in these 40 hours but anyhow we will try our level best we will try our level best to complete as many topics as possible especially those which are practical in nature for physical activity ठीक है तो इसके लिए हम लोग जो है वो आज तीसरी क्लास के लिए फैसे हम लोग जमा हो गए हैं आज के बाद जो है वो सिर्प हमापा चौटिस गंटे बचेंगे तो यह कैसे हम इस्तिमाल करेंगे कितना हम इस्तिमाल कर पाएंगे यह तो आपको देखना है यह मुझे देखना है 80 परसेंट आपको देखना है 20 परसेंट मुझे को देखना है तो चलिए आईए हम लोग जो है वो जैसा की हम लारी यहां भारती है एक बहुत ही खुबसूरत एक जो है वो कल्चर है हमारा कि हम लोग जब भी पुकारते हैं यहां पर तो उपर वाले के नाम से हम जो है वो कोई भी काम को शुरू करते हैं इंडियन कल्चर में जो है वो श्री सरस्वती वंदना से हम पुकारते हैं सरस्वती एक ऐसे God को कहते हैं God की एक ऐसी characteristic को कहते हैं who gives us principles to acquire knowledge हमको इल्म हासिल करने का ज्ञान हासिल प्राप्त करने का उसने हमको जो सिधान्त दिये हैं ऐसे सिफत को ऐसी characteristic को ऐसे गुण को जो है वो संस्कित जुबान में सरस्वती कहते हैं अरबी जुबान में उसको अलिम कहते हैं तो आईए चलिए हम लोग शुरू करते हैं आरंबहा वंदे परमेश्वरम मैं शुरू करता हूँ परमेश्वर के बनाए सिध्धान्तों की तारीफ के साथ उसके सिध्धान्तों के बगेर तो कामी नहीं हो सकता, पूरी दुनिया में आपको मालूम है, पूरी दुनिया जो है, वो काम से भरी पड़ी है, कर्म यहां पर हमको करना है, चाहे कुछ भी हो जाए और हर कर्म का एक सिद्धानत है, चाहे सूरज उगने का सिद्धानत है, रात आने का सिद्धानत है मौसमों के चेंज होने का सिद्धानत है मेरे बोलने का सिद्धानत है आपके सुनने का सिद्धानत है तो उस परमेश्वर के बनाए सिद्धानतों की तारीफ के साथ परमेश्वर की उपस्तिति अर्थात उसके बनाए सिद्धानतों के अनुसार कर्म करने में ही परम आनन्द तो आईये चलिये हम लोग, let's start with Saraswati, Shri Saraswati Vandana, तो very first mantra is from the Rig Veda, Mandal 1, सूत्य नम्बर 3 and mantra नम्बर 10, यह ना? पावकनह सरस्वति वाजे भिर्वाजिनिवति यज्यम वस्टुधिया वसुहु अर्थात? ओ सरस्वति, आप हमारी हर तरह की कमजोरियों को दूर करने वाले हो, और ओ सरस्वति, जब हम आपके बताए मार्ग पर कड़ी मेहनत करते हैं, तो आपका स्वभाव और आपके गुण हमारे अंदर जागरित होने लगते हैं, ओ सरस्वति, इस संगर्ष में आपकी शक्ती हमक प्रदान हो, देन, acceptance of prayer and blessings, चोद यत्री सून रखता नाम, चेतन टी सुमती नाम, यग्यम्द दे सरस्वति, अर्थाद, ओ सरस्वति, आप हमें सच्चाई की तरफ प्रेरित करो, और हमारे अंदर सत्य कर्म करने की सुमती प्रदान करो, उस सरस्वति ने मेरे इस संगर्ष को कुबूल कर लिया है, then, making the peace of universal wisdom felt, अर्थाद, ओ सरस्वति, आपकी बुद्धी मता और ग्यान पूरे ब्रहमांड में पहला हुआ है, और हमारी बुद्धी को जागरित करने का आप ही सोर्स हो, ओ सरस्वति, अपनी पूरी universal, पूरी universal wisdom, और अपनी पूरी knowledge के साथ यहां मौजूद है, कहां, वहां, जहां, हमें और आपको 40 hours का challenge लेना है, अनौर्टमी और physiology का, उसके जो उसूल है, उसके जो सिद्धानत हैं हासिल करने के, उनको आप तूरा करेंगे, तो आप कर पाएंगे, और उन उसूलों में, कई उसूलों में, पीछे हम लोग discuss करते चले आ रहे हैं, सबसे important उसूल है, help others in learning, help others in learning, keep learning one new thing each day, और दूसरों को भी आप सिखाते रहिए, फिर आप देखिए किस तरीके से आपको श्री सरस्वती वंदना ये, आपको काम आती है, और अगर आपने principles to acquire knowledge of anointment physiology पूरे नहीं किये, तो ये श्री सरस्वती वंदना को सिर्फ मुँ से पढ़ लेना, ये कोई काम हमारे और आपके नहीं आता है, चलिए आईए देखते हैं, तो self check of my given guarantee, मैंने आप लोगों से कहा था कि जब आपके 4 घंटे हो जाएंगे, 40 घंटों में से, यानि कि 10% जब आप course खतम कर लोगे, तो आ आप जो हैं, वो self check है, आप मुझको जो है, वो अपने उसमें बताते रहिएगा, गुरुप पे बताते रहिएगा, मेल डालते रहिएगा, education at the rate, pe.com पर, आप मुझको बताते रहिए, कि मैंने जो guarantee आपको दी थी, कि आप 4 घंटे के बाद अपने अंदर change महसूस करेंगे, अनॉर्टमेंट फिजियोलोजी की टर्मिनलोजी को लेके, और आपका confidence level 1 high होगा, तो किस तरीके का आपका change आया है, प्लीज आप अपनी feedback जरूर भेजते रहिए, आप ये यूट्यूब पे आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप जरूर feedback भेजिए, your feedback is very very important for us, ताकि हम और अच्छे तरीके से जो है वो दुनिया में इसकी एनॉर्टमेर फिजियोलोजी फर फिजिकल एक्टिवेटी की रोशनी को और ज्याद अच्छे तरीके से हम और आप मिल करके पूरी दुनिया को दे सके हैं, तो आपको कितना अपने अंदर improvement लगता है, तो वो तो जाहि से मिल करके शरीर बना है, उससे सेल बना वो जो हम लोग ने base origin की बात करी थी न, basic organization यह basic organization of a human body, यह anatomy and physiology की class में, जो है वो सारे courses में, throughout the इंडिया, जो है वो सारे courses जो physical activities related है, भी इट योगिक साइंस, sports sciences, physical education, physical therapy, कुछ भी, वहां से जो है, वो हम basic organization of anatomy physiology से physiology शुरू है, लेकि कोई जो है वो इससे नहीं शुरू करता कि life जो है, वो lifeless चीजों से मिल करके बनी वी है, lifeless चीजों से उन पांच तत्वों से जो हम लोगों ने पहले बात करी थी, उससे मिल करके बनी वी है, पहली class में सबसे, और फिर उसके बाद जो हम जिन्दा हो जाते हैं, हम हो जाते हैं, और यह प्रक्रिया हमारी जो है वह ऐसे चलती रहती है, बहराल इसके उपर फिर तभी हम लोग और निटेल में बात करेंगे, तो आईए देखिए, आज हम लोग जो है वो एक नया बात करते हैं, तोड़ा साथ जो टर्म को ले करके, इन में से एक टर्म आपक methods and practices used in teaching, in sharing the learning with adults, तो यहाँ पर तो कोई बैठा हुए नहीं है, यहाँ पर तो जितने भी लोग बैठे हुए हैं, वो सब adults है, adults का मतलब होता है, 17-18 साल से उपर के, और around 36 साल तक के सबसे जादे लोग बैठे हुए होंगे, और उसके उपर के भी कुछ लोग बैठे होंगे तो वो adults, adults मतलब बूडे नहीं, वो older adults होते हैं, तो एंडरगोजी कहते हैं, ऐसी process of sharing learning, जिसमें adults जो होते हों, पेडगोजी आम तोर से उसको कहते हैं, जहाँ पर especially children होते हों, उसको जो है वो पेडगोजी बोलते हैं, तो यह दोनों में difference है, हम एंडरगोजी की process में हैं, ह हमारे लिए applicable एंडरगोजी वर्ड जाद अच्छे तरीके से, क्यों हैं, क्योंकि adults जो हैं, वो अपने उपर जाद अच्छा control कर लेते हैं, आप देखें, यहाँ पर अच्छे से control करके बैठें, आपके ऊपर तो किसी चीज़ का जोर है नहीं, यह course जो है, वो आप तारिख कि आप सब लोग जो है, यह टेकिंग तू मच इंटरेस्ट इन इस कोर्स और बिना किसी लालज के बिना किसी खौफ के, जबकि पेडगोजी में जो है, वो teacher controls the learning experience, यहाँ पर I am not, I am not controlling, and I never try to control you people, आप जो है, उसमें तो पेडगोजी में होता है, बच्चों के ऊपर जो है वो एक rigid curricula के उसमें होता है यहाँ पर rigid curricula कुछ नहीं है कि किसी ने prescribe करके हमको दे दिया हो और हम आपके साथ इसको शेर करने कोश्च करने हैं नहीं चलिए आए देखिए तो अब हम लोग एक नया topic चुरू करते है parts of the skeletal system तो सबसे पहला हमारा था है axial skeleton और दूसरा था हमारा appendicular skeleton तो आएए इसके बारे में हम लोग बात करते हैं सबसे पहले axial skeleton के बारे में यह देखिए हमने axial skeleton has five parts लेकिन आप देखिए साथ में जो image आई है वो भी green कलर की है मैं presentation की बात कर रहा हूँ मैं anatomy physiology सिर्फ अकेले हम लोग anatomy physiology नहीं discuss कर रहे हम लोग life की बहुत सी और दूसरी चीज़ें दिसकस करते चले आ रहे हैं जो हमारी life को जादा अच्छा बहतर बनाए जो हमारे career को जादा अच्छा बहतर बनाए और उसमें anatomy हमारा जो है वह 80% content होता है लेकि 20% content हमारे दूसरे भी होते हैं उन्हीं contents में से 20% में से एक है कि presentation कैसा होना चाहिए आपका presentation देखिए मैंने आप से पहले डिसकस किया था पूरी स्लाइड नहीं भरनी चाहिए बलकि एक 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 एनिमेशन आपका एक एक time पर आना चाहिए दूसरा आप जिस चीज के बारे में denote कर रहे हैं अपने उस पे तो वो थोड़ा same color का हो उससे जो है वो अच्छा इंक्राम बनने में मदद मि दाल दो कानों से तो सुरी रहा है लेकिन अच्छे से आपका presentation भी हो जाए तो उस अच्छे में एक सिद्धान यह है कि हम जिस चीज के बारे में बात कर रहे हैं वो लिखा भी green color में है और उसकी figure भी green color में है चलिए आएए देखते हैं axial skeleton के 5 parts कौन-कौन से हैं तो सबसे प ये left hand है मेरा ये right hand है ये right leg है ये left leg है ये और कुछ हिससे होतें जो मेरी beach में है मिल्कुल तो beach में जैसे ये sir है तो sir जो है वो beach में है यहाँ side में लगा हुआ है तो आप सब लोग कहोगे कि sir beach में sir लगा हुआ है यानि कि skull जो है वो हमारे axial skeleton में आता है फिर उसके बाद ज seconds जो है वो हमारे beach line में आती न, beach line में, side में तो है नि, तो यह beach line में आती है, तो यह हमारे तीन bones यह सी वाली है, high wide bone, high wide bone, आप लोग इसको जरूर देखिए, मैंने आप से पहले भी कहा है, कि आप अपनी कोई भी technical term को 108 बार लगातार दोराएंगे, लगातार दोराएंगे, हलके हलके दोराएंगे, जोर से दोराएंगे, इतनी जोर से नहीं दोराएंगे कि आपके घर में लोगों को परशानी हो जाए, लेकिन आप उसको बुदबुदाते रहेंगे, जाप उसका करते रहेंगे, anodmi हमारा धर्म हो गया 40 गंटे के लिए तो हम इस धर्म में जाप तो करेंगे अगर हम जाप नहीं करेंगे तो हमारा जो है वो फिर repetition नहीं होगा और repetition नहीं होगा तो हमारी learning अच्छी नहीं होगी तो hyoid bone आप इसको बोलेंगे hyoid bone क्या that's it hyoid bone तो यह एक bone होती है हमारी कहां कहां होती है वो हम लोग बात में discuss करेंगे then rib cage यह हमारे जो पसलिया है पसलियों का system कहते हैं न हम लोग 12 pairs of rib cage हमारी है true ribs होती है false ribs होती है और कौन कौन सी ribs आप लोग आगे हम लोग discuss करेंगे इसमें जो है इस्टरनम भी होती है इस्टरनम कौन सी बोन होती है तो कोई भी कहेगा यह सामने वाली होती है इसको practically कैसे feel करेंगे तो हम practically ऐसे feel करेंगे देखिए मैं अपने यह खोलता हूँ आप गले में यहां पर जहां पर गले में आपके इसा मुलाइम हिस्सा है एक हिस् जो है वो rib cage एक यह rib cage, है और इसका परक है इसको बीच में आप अगली डालेंगे तो आपको यह मुलाइम हिस्सा है था और यह मुलाइम हिस्स्यों के बीच में यह जो हड़ी है यह यह जो हो लगज वह पास है यह sternum इस तरीके की होती है इसके कुछ डॉंचर निकले हुए होते हैं इसका कुछ हमाई पूरी बॉडी होती है उसके बारे में हम लोग डिसकस करेंगे बाद में तो यह स्टरीके की है और यह यहाँ पर फिक्स्ट है यह चोटे किसी पच्चिस हड्डियां होती है एक इस Tajumale 1000 और 24 वर्व चेदर का हमारी यसी जबढ़ है कि हम 24 पड़क होती है एक इस्टरॉन होती है基四 यह समरी हो गए इसके बाद हमारे पास बैस नहीं होती है यह जोक्री यहわか। की एक बोन थोड़ा सब तरीखर के किए थोड़ा सब डिफरेंट होगा तो यह कुछ अलग तरीक के होंगे तो यह एक आपके पास है यह एसी यापकी वो है कि यह एक पिर इसके डूसरी है फिर इसके जो पर तीसरी है मेरे पास हो सकती है हो लेकिन चलिए अब उस लो क्या time waste करना है आगे आएगा तो इसमें जो है वो मैं आपको और बता हूँगा ओके फाइन तो in total axial skeleton has 84 bones कितनी bones हैं इसको याद रखिएगा axial skeleton has 84 bones skull की 22 skull में cranium और face हैनि मिला करके 22 plus ossicle of the middle ear then hyoid bone एक और ये 25 और ये 33 सब मिला करके 84 bones हमारे पास जो है वो 84 bones है axial skeleton की आहम तोर से किताबों में आपको 80 bones लिखी मिलेंगी 80 axial skeleton की जो की घलत है 84 bones होती है याद रखिएगा आप लोग तारिख सर्स P.E. वाले के साथ anatomy and physiology का 40 hours का challenge ले रहे हैं तो उस 40 hours challenge में आपके पास नई information आनी चाहिए और आप एक नए तरीके से anatomy and physiology for physical activity में evolve होने चाहिए याद रखिएगा इसके लिए आप लोगों को 80% मेहनत करनी है मैं जो 20% ही मेहनत करनी है आपको 80% मेहनत करनी है अनिहाओ तो axial skeleton has how many bones yes 84 not 80 right okay fine चलिए देखिए अब ये कीड़ा आ गया हमारा क्लिक screenshot का अब हम लोग आगे चलते हैं तो let's discuss about each bone of the skeletal axial skeleton तो सबसे पहले हम लोग इसकल के बारे में बाग करने हैं देखिए ये जो है वो मैंने आपको बताया था ना 1991 से इसको इसको इस्तिमाल कर रहा हूँ आप प्रॉफेसर मेहदी असन सर ने जो है वो मुझको ये गिफ्ट कर रहा था और उस वक्त जो है वो मेरे पाफ पूरा इन्सान का भी है स्वेक्ट कियुंगर कि उसने आफनी बॉड़ी आसको डोनेट की χिंव, उसकी वज़े से प्रोफेसर साथ ने भी सीख़व, उसकी वज़े से आप भी सीख रहे हैं तो इसके सामने हमें और आपको सबको शब्चत नमन करना चाहिए इसकी इज़त हमको करने चाहिए कि इसको जो है वो किस तरीके से हम लोगों ने काटा पीटा और क्या किया ताकि हम अच्छे तरीके से जो है इसके बाहर निकलती है इस से जो है, इसको हम लोग बोलते हैं, इंदर चोटे-चोटे से इस में से बाहर निकलती, इसकी स्टड़ी हम लोग जब आएगा, तब हम लोग इसको करेंगे, तौई हम लोग के बारे में, जो है वो समझने की कोशिश करें, कि इसकल के पास कितनी अटियां होती हैं और कौन-कौन सी अटि कौन-कौन सी क्या-क्या नाम से कहलाती है तो देखिए सबसे पहले तो इसकल जो है वो is divided into two parts यह हमें याद रखने की ज़रुगत है क्रेनियम बोन क्रेनियम यह जो हमारी मजबूत है sutures में है जब हम बच्पने में छोटे थे तो यह अड़ियां चोटी छोटी थी अलग-अलग थी अनसुचरड थी अब यह suture हो गई और joint हो गई मजबूती के साथ suture के बारे में हम लोग पहले से बात कर चुके हैं तो यह brain case भी कहलाता है cranium bones भी कहलाती है और face face इसमें आता है तो आईए चलिए देखिए हम लोग इसमें बात करते हैं कि cranium में कित्ती bones cranium में 8 bones और face में 14 bones अभी आपको देख रहा है कुछ face में आपके कित्ती bones है अगर मैं यहां से हटा हूँ आप लगा के अपना हाथ लिगा को नहीं होगे देखल आप अपना हाथ लगा K बहुता है उसका जो दे रहा है जो लोगों को इन वॉल्फ कर रहा है इस लर्निग में अगर वो बूर्यत के साथ तू आप यकीन जानी है physics भी बड़ी बहुत है आप यकीन जानिएगा किरकेट भी बहुत बोर है लेकिन उन्ही चीजों को जो है वो बड़ा डाइनमिक भी बनाए जा सकता है उसके लिए जरूरी है कि जो लर्नर्स हैं वो अपने अपने पार्ट पे बैठके वो लगातार उससे रिलेटड जो विजिकल अक्टिवेट यह उसको करते रहें तो आप दबाताबा करके देखते रहें आपके आंदा तो चौदा बोन्स नहीं है यह कहां गई? आप इसका आंसर पहले दे चुके हैं कि यह सारी सुचरड हो गई हैं सब जुड़ गई हैं आपस में अब हमाँ पास सिफ एक बोन है जो हिलती भी होती है आई चलिए आगे हम लोग डिसकस करते हैं तो in total इसकल हैज गॉट ट्वेंटी टू बोन्स इन टोटल इसकल हैज गॉट ट्वेंटी टू बोन्स बड़े ताज़ुब की बात है जादातर किताबों में नॉट मी की जादातर जो फीजिकल अक्टिवीटी में चलती हैं उन में जादातर में इसकल हैज ट्वेंटी बोन्स लिखा होता है I'm sorry to say ट्वेंटी बोन्स नहीं ट्वेंटी टू बोन्स होती हैं face has got 14 bones 14 14 plus cranium bones cranium bones are six numbers or eight numbers eight numbers तो जब 18 numbers हैं तो वो 22 bones हो गए तो किस तरीके से 22 हो गई है और 20 का confusion कैसे होता है वो हम लोग आप से जो है वो आज डिसकस करते हैं ठीक है तो यह screenshot आ गया 1001, 1002 1001, 1002 लगतर मैं कहता रहूँगा वो इसलिए क्योंकि 1001 1001 जब आपने कहा तो इसका 1 second हो जाता है 1002, 1003 1004 यानि कि 4 second हो गए तो यह क्लिक ए स्क्रीन शॉट आपका हो गया होगा आईए हम लोग जो है वो बात करते हैं Cranium has 8 bones 8 bones के बारे में हम लोग बात करते हैं अब देखिए यहां पर एक गलती क्या है मेरी गलती वो मेरी गलती यह है कि मैंने पूरी स्क्रीन एक साथ देती लेकिन यह जानबूज कि मैंने गलती करी इससे पहले भी मैंने एक बार गलती करी थी अभी फिर मैंने आपसे जानबूज के गलती करें कियोंकि जब तक कभी-कभी होता है जो अच्छा टीचर होता है वो क्या करता है जानबूज के गलती करता है ताकि इस्टूडेंट्स उसको अपने अंदर नहीं डवलक होने दें वो करेक्शन कर लें यहां गलती क्या है मैं आपको लगातार बताता चला रहा हूँ आपसे लगातार डिसक्स करता चला रहा हूँ कि हमारा प्रेजेंटेशन एक एक एनिमेशन फॉर्म में होना चाहिए पूरी एक साथ गच्छ दोगे फिर कौन क्या पढ़एगा पता ही नहीं किसके बारे में लेकिन एनिहाओ इस ग रहेंगे आराम से कहलेंगे इसको है ना क्योंकि हम लोग इसको पढ़ते चले आएं फ्रंटल फ्रंटल बोन जो है यह इसका फ्रंटल का नाम जो है वह लेटन गॉर्ट से निकला है आपको सामने दिखाई दे रहा है फ्रॉंस मीनिंग फोर है यह सामने वाली हड़ी हमारी यह frontal bone है एक bone होती है यह हमारी ठीक है इसके नीचे है parital bone parital parital paris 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 से मिलकर के बना और इसको जो है मतलब होता है wall यह main wall होती है main brain का जो है मतलब ज्यादा हिस्सा यह wall के उसमें बंद करके चारों तरफ से यह रखे हुए यह two bones होती है ठीक है then is phenoid bone is phenoid is phenoid is phenoid नहीं is phenoid phy यह हमारे यह phy बोले जाता है न फा फा दो अलग-अलग word है यह नहीं फिर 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 तो हम लोग is phenoid f के साथ is phenoid नहीं it is also called as wasp bone wasp कहते हैं मतलब जैसे आप बटरफ्लाई कितली जब पूरे पंक खोल करके ओड़ गई हो ऐसा या बैट like structure वो cricket का बैट नहीं क्या कहते हैं उसको चमकादर चमकादर जब पूरे पंक खोल करके जब उड़ता है उसको आप पीछे से जैसे देखोगे तो वैसा ही पिलकुल आल्मोस्ट बटरफ्लाई भी दिखती है वैसा बैट भी दिखता है तो वह wasp bone हमारी इस तरीके की structure होता है अगर उसको पीछे प्रफलाई और दा बैट लाग इस्ट्रक्टर बाएं फूर्थ वन इस टेमपोरल बोर यह लेतिन वर्ड है टेमपस इस से बनना है टेमपोरल है ना अवर्ड अट मेंट बोथ टाइम अन पार्ट अब अफ़फ अफ लेड़ टाइम से भी रिलेटेड है यह टेमपस इसलिए कि इसके बारे में कहा जाता है कि असल में यहां के बाल जो को जब बुड़हापा आना शुरू होता है बाल सफेद होने शुरू होते हैं तो सब laws the day होते हैं तो यह टाइम इतना गुजर गया इसको पता लगाते हैं इसको बताते हैं यह बाल कि इतना टाइम इसने गुजार लिया अब तो खेर बच्चों के भी बाल सफेद होने लगे उनकी दूसरी वजह हैं उनकी दूसरे वजह हैं वो हम लोग बाद में कभी डिसकस एंड दूसरा ना इसका मतलब क्या है part of the head क्योंकि यह सिरका इससा है तो यह दो होती है एक इधर की तरफ होती है और एक इधर की तरफ होती है देन हमारे पास fifth bone है जिसको हम कहते हैं occipital bone occipital यह जो है यह भी लेटन से बना हुआ है देगे यह सब याद रखिएगा लेटन से लेटन से लेटन से लेटन से कोई हो सकता है ग्रीक से भी आ जाए तो आप उसको याद रखेंगे आपकी information बढ़नी चाहिए अगर आप 40 गंदे में नहीं बढ़ी तो फिर हमने का कहा time लगा यह मैं लगा दिया हम लोगने time तो occipital also comes from the latin word occipit occipit meaning back of the skull पीछे पीछे का जो हिस्सा हमारा है जिसको मैं बार-बार कहता हूं न back of your mind back of your mind back of your mind का मतलब यह भी होता है कि आप इसमें बहुत expert हो गए इसमें बहुत आप expert हो गए autonomic nervous system क्योंकि यह होता है इसारा autonomic nervous system सारा यह होता है हम लोग आगे पढ़ेंगे जब nervous system में आएंगे तो back of the skull यह जो है ओक्सिपिटल बोन हमारी चीक है आपको इसमें दिखाई भी दे सकती है यह बोन का हिस्सा हमारा जो है वो occipital है इधर का हमारा जो है वो frontal हमारा है और इसके side में यहाँ पर यह bone होती है जिसको हम लोग जो है वो sphenoid हम लोग bone कहते है ठीक है then एक bone है ethmoid bone ethmoid जो है वो नाप के अंदर आपको यह लालल हिसा आपको दिखाई दे रहागा बलकि आखों के अंदर आख के अंदर है ना अंदर जो है एक bone होती है वो sphenoid bone है यह स्थमोइड बौन एथमौइड जो है यह Greek वर्ड से बना तो आपको कोई सवाल पूछ सकता है कि क्रेनियम में कितनी हट्डियां है तो आठ अठियां है तो आठ अठियों में से कितनी हट्डियों का नाम लेटिन में है और कितना जो है वो नाम ग्रीक में है या कोई ग्रीक में नहीं है true or false तो आप को गए false एथमोईड बोन का नाम जो है वो ग्रीक पे है एथमोस एथमोस कहाते हैं C एक छलनी टाइब की ऐसी है यह यह ना यह एक बोन होते हैं यह बड़ी interesting bone है इसeynterisling bone के बारे में जो है वो इसको कहा जाता है कि इसके अंदर जो है वो magnetoreceptors है magnitude receptor receptor वो receptors होते हैं जो navigation में कामाते हैं यह सारी चड़ियों के जान्वरों के यहाँ नाक पे अंदर यह bone होती है perceived bone और यह bone उनको navigation में मदद करती है अपने दे करके वापस हजारों किलो मीटर चली जाएंगी कहां से उनको रस्ता पता है एक बर्ड भी उनकी इधर से उधर नहीं होती है यह सारी अपने वापस चली जाएंगी और ताज्योग और हैरत और राश्च्छर रेकी बात तो यह यह यहां जो अंडे निकले उनको कि इसी ने ट्रेनिंग नहीं दी कुछ नहीं दी और यह वापस उड़े और जब उड़ने के काबिल होगे उड़े और वापस जा करके मिल गए जो लोग इस नविगेटरी बॉड्स के उपर जो मैग्रेटरी बाट्स होती है इनके नविगेशन पर जो लोग स्टड़ी करते ह हमारी हो गई वेस्टियल मतलब पहले कभी काम आती होगी पहले कभी नविगेशन में इनसानों काम आती होगी आज नविगेशन में यह काम नहीं आती है लेकिन मेरा अपना मानना है कि जितने इंसानियत ने अभी तक सीखा है, इंसान ने अपनी तरफ से कोई नई चीज नहीं बनाई है, उसने जितनी भी चीज़ें बनाई हैं, जितनी भी चीज़ें इन्वेंट की हैं, जितनी भी चीज़ें डिसकवर की हैं, वो सारी की सारी अपने चारों तरफ से सीख सीख क ही कि हैं, जनवर कैसे उड़ा है हेलिकॉप्टर बन आया है तो बनााएं, तो जनवर fans हां यह जलेा है कुछ पेड़ों को देखके बनाया को चीज़ें उसने जनवरों को डेक के बनाएं कुछ चीज़ें ऐसे बनाए इसको तो बायो मिमिक्री मतलब आपने अपने चारों तरफ को सन्हें कर लिए यह एथमोई जब हमारे अंदर magneto receptors लिये हुए है हमारे अंदर जब मैं navigation की natural हमारे पास जो है वो property मौजूद है जो आज इनसान नहीं इस्तिमाल कर पा रहा हजारों साल से लेकिन अगर इसको develop करे तो मेरा अपना एक idea है और मैं उस पर काम करने की कुछ कोशिश करूँगा योगिक sciences के उपर भी कुछ हम लोग research करते हैं कुछ काम करते हैं तो योग के अंदर जो है वो इसका जरूर कुछ न कुछ ethmoid bone का इस्तिमाल होगा कि हम अपनी navigation properties खुद ही इस्तिमाल कर लें अगर ऐसा हो गया तो पर address किसी की पूछने की ज़रूरत नहीं है आप अपने navigation senses इस्तिमाल करोगे और migratory boards की तरह हुज़ारों किलोमीटर का distance आप बगएर GPS के पूरा कर सकते होंगे लेकिन उसके लिए जरूरी है कि हम इस ethmoid bone तो अगर आपको कोई सवाल पूचे है कोई आप discussion करें तो ethmoid bone के बारे में आप discuss करिए आप देखिए आपको कितना अच्छा लगेगा यानि सामने वाले को भी अच्छा लगेगा इसके लावा आपको यह जो इसकल दिखाई दे रहा है पूरा यह पूरा इसकल है इसमें जो है white जित्ती भी bones है वो सब face की है यानि colored जित्ती भी bones है वो सब cranium की है आपको दिखाई दे गया तो अब आप लोग मुझको बताइए कि इसमें आपने क्या-क्या नया सीखा आप बोलते रहिए मैं सुन रहा हूँ ओके एक तो आप लोग ने सबकी आवाज आई या आप लोगों ने Latin words और Greek words सीखे नबर वन ओके आप में से एक ने कहा कि इस फिनोइट bone हमारी जो है वो वास्प bone है लाइक butterfly पूरे पर खोले हुए उड़ती हुई या लाइक चमकादड बैट की तरह ओके फाइन देन आपने temporal के बारे में एक ने बोला कि temporal जो है वो हमारा time से related है चुकि उम्र के साथ-साथ बाज यहां से सफेद पहले होने शुरू हो जाते हैं इसलिए जो है वो वक्त हमने किता अर्थ पर गुजार लिया उसका एक indication हमारा हो जाता है देन उसके बाद जो है वो ethmoid bone के बारे में हमने एक interesting जो है वो समझने की कोशिश करी इसके अंदर magnetite property है magnetite मतलब वही north pole, south pole magnets आप जानते ही है अर्थ में magnet होता है ने और उसके ends पे भी magnetic है तो वो magnetite property हमारे पास ethmoid bone में है navigation property में काम आता है हम बहुत अच्छा कर सकते हैं इस पर research करने की जरूरत है तो मैंने तो आप से एक research का point मी discuss कर लिया, मैं भी उस पर काम करने की कोशिश करूँगा, आप भी उस पर काम करने की कोशिश करिए, चलिए तो पिर अब जल्दी से इसका screenshot लेते है 1001, 1002 दो seconds आपके पास हो गए, आपने इसका screenshot ले लिया हुआ चलिए अब आईए देखिए, हम लोग bones of the face के बारे में बात करते हैं तो total 14 bones है total 14 bones है कैसे, nasal दो maxillary दो zygomatic दो mandible एक, mandible कहता है आब यह जबडाज इसको बोलते है न, mandible एक lacrimal, दो palatine, दो inferior nasal conscious, दो और वो मर एक, यह हमारे पास जो है, वो कुछ bones है इन में से कुछ bones हमारी जो उपर की है देखिए, उस पर पत्चिन नजर आएंगे, आपको nasal की उपर जैसे दो लग जाए, टुक्ट से आके maxillary पर आके दो से लग जाए zygomatic पर लग जाएंगे और mandible पर लग जाएंगे, यह हमारी बड़ी bones हैं, हम इनके बारे में discuss करेंगे, आपको चोट लगती है तो आम तोर से इन ही में चोट लगती है physical activity की दोरान आपको चोट लगती है तो इन ही में चोट लगती है, इन चार में से more than 99% इन ही में चोट लगती है, इन में चोट लगती है हम इनके बारे में यहाँ पर discuss करेंगे बाकी के बारे में हम लोग discuss नहीं करेंगे लेकिन यह याद रखिएगा, इनको अगर आप याद कर लेंगे तो lacrimal, palatine, inferior nasal, conchi, और वो मर, अगर आप इनको भी याद कर लेंगे तो आपकी personality निखरेगी, कम तो नहीं हो जाएगी आपके ने, तो total हमारी bones में कितनी, हमारी face में कितनी bones है, 14 हमारे पास bones है, तो यह देखिए, यह face का structure हमारे सामने पूरा आ गया, उपर से हज़रत गुड़ुक, से गिरे, देखिए, है ना, भाइब हो गया, अभी थे, अभी नहीं है, ऐसे हमारी और आपकी जिंदगी भी है, आप देखो ना, कोरोना में कितने लोग चले गए, अभी थे, और अभी नहीं है, यह हमारी और आपकी जिंदगी का सत्य है, देखिए, ईश्वर को तो कोई मानता है, कोई नहीं मानता है, अच्छे को मानेगा, बुरे को नहीं मानेगा, बुरे को मानेगा, अच्छे को नहीं मानेगा, बहुत से सारी चीज़ों पे कुछ ना कुछ बहस कर सकता है लेकिन आज तक कोई इनसान ऐसा पैदा नहीं हुआ जिसने मौत के उपर कोई बहस कि कि मौत अब आएगी या नहीं आएगी तो टाइम तो सबका पूरा होना होता है लेक्चर्स का भी टाइम पूरा हो जाएगा 40 गंटे भी शुरू होए 40 गंटे भी खतम हो जाएंगे तारिख मौत भी अपसे 50 साल पहले शुरू होए आज 50 साल के हो गए अपने टाइम समय करके यहां से पूरा करके वो भी एक बाह एक दिन आएगा जब वो खतम हो जाएंगे इसी तरीके से ये भी आया और एक दमगड़ से पूरी स्क्रीन से गाइब हो गया इसी तरीके से पूरी जमीन हमारी स्क्रीन है इसमें तारिख मौत्ज닉र आए हैं और तारिख मौत्ज़ा एक दिन ऐसा भी होगा जब गाइब हो जाएंगे लेकिन असल बात तब है जब वो अच्छे लाइफ लाइफ उसमें यह नैजल है जिसको हम ब्रिज ऑफ दा नोस भी कहते हैं ब्रिज ऑफ दा नोस नाक का जो है वो आप देख रहे होंगे यह इस्सा यह ब्रिज है ब्रिज मतलब यहां से शुरू होगा और ऐसे करके चाहिए ठीक है तो यह नैजल बोंस हमारे पास दो देख लें दो हटिया है एक हटी तरफ है और एक प्री राइट हंध साइड पर यह नैजल बोन है हमारी ठीक है फिर उसके बाद यह ग्रीन कलर से दिखाई दे रही है जो आपको मैं इस वह रही है तो वह ब्रिज भून से है तो ऑचलों को नहीं से मैंने देख दिया हूँ तो इसमें आपको जो हैं देख सकते हैं इसमें जो हैं वो दात हमारे पूरे जकड़े होते हैं तो उपर के जो दात हैं और हमारी soft palate palate plate नहीं बहुत से बच्चे physical activity के एन और्ट में फिजियोलोजी में इसको plate बोल देते हैं plate नहीं palate palate आप इसको बोलते जाएगे मेरे साथ अच्छा हो जाए या मुझसे अच्छा कोई और आपको अगर यूट्यूब पे मिल जाता है तो बहुत अच्छा है palate तो soft palate कहते हैं आपका उपर का जो हिस्सा होता है मुझ के अंदर जहां पे जबान उपर की तरफ इसको बोलते हैं soft palate तो यह soft palate है यह bone हमारे जो है वो face का structure भी बताती है मतलब और भी चीज़े बताती है कितना fat percentage है कितनी खाल है खाल का texture कैसा है वो भी आपके face को वो करते हैं लेकिन आपकी maxilla bone जो है वो आपके middle of the face को shape देती है और आपका forms the lower part of the eye orbital और आपके जो है वो आँखों की जो गड़ा है उसको भी आँखों का जो गड़ा है उसको भी जो है वो यह form करता है और इसमें sinus होता है sinus कहते हैं ना हम लोग मुझे बहुत sinus है अंदर से यह नतलब खाली bone होती है यह खाली है उसके अंदर हवा भरी भी अब यह sinus डवलप हो जाता है इसके अंदर जो है वो कुछ नमी आ जाती है यह नियुकेस बन जाता है इसके अंदर फिर वो लोगों को बहुत परिशान करता है तो उसके लिए जो है वो कभी हम लोग और sinus के बारे में भी बात कर सकते हैं तो यह contains sinus and supports nose और nose की दो हट्डिया है आपको दिख रहे हैं नेजल बोन्स दो हट्डिया है maxilla bones are two in number इसको याद रखेंगे हम लोग ठीक है रही है यह जो हमको purple color में नज़र आ रही है उसको मैंने purple color बनाने की कोशिश की पता नहीं कितना बना कितना नहीं बना लेकिन वो बस मेरे laptop पे इतना ही colors थे तो वो zygomatic bones जो है इसको cheek bone भी बोलता है यह जो bone है हिला के देखिए जरह जो लोग चश्मा पहने हो मेरी तरह चश्मा उतार लें और हिला करके देखिए इसको पकड़िये पकड़िये हाथ से पकड़िये शबश और इसको feel कर देखिए कैसे यह उठी भी है यहां से देखिए इसक चप्टी भी हो सकती है यह round shape में भी हो सकती है तो यह आपका side का face determine करती है आपका side का face किस तरीके का होगा यह हमारी zygomatic bone है और zygomatic bone भी जो है वो दो तरीके की होती है zygomatic bone देखिए यह वाली bone जो है और नीचे होता इसका तो और वो होता हमने को अच्छा लगता लेकर यह नहीं हो अब हमारे पास इतना ही structure है तो यह bone हमने यहाँ पर छूगर के देखी इसकी तो यह bone हमारी zygomatic bone है इसको cheek bone भी बोलते हैं तो cheek bone का anatomical नाम zygomatic bone है यह हमको औ जो है वो यह bone healthy है अकेली bone है only moveable bone in the face इसके अलवा कोई और bone हमारी healthy नहीं सब sutured है कितनी 22 bones में 22 bones में एक किस bones हमारी sutured है एक bone हमारी जो है वो healthy है ठीक है और यह हमारा lower face हमारी chin यह किस तरीके की होगी इसको जो है वो यह shape देता है यह shape जो है वो आपका किसी कर देखिए आप थोड़ी सी chin आगे निकली होती है किसी की थोड़ी अंदर की तरफ होती है तो य पीचे genetic code की वज़े से वो change होता रहता है जाहिर सी बात है वो fat और आपकी खाल उसके उपर भी depend करता है लेकिन आपकी जो basic formation है जो basic बुनियाद है जो आपको base है वो आपको जो है वो आपके mandible से मिलता है तो आपके पास कितनी bones हो गई है जो major bones है आपके face की एक बताए ना nasal bone इसको bridge of nose यह दो है maxillar bones यह भी हमारे पास दो है ठीक है फिर उसके पास zygomatic bones यह cheekbone कहलाती है यह cheekbone कहलाती है यह भी हमारे पास जो है वो दो है and then हमारे पास जो है वो एक mandible है mandible एक है यह jaw हमारा जिससे हम खाना चबाते है अच्छा कैसा लगता थमाम इंजानियत को क्या होता अगर यह भी fixed होती सुचर्ड होती देखो आप अपने दाथ पीस लो कैसा लग रहा है तो just fun activity कैसा लग रहा है यह कोई सवाल नहीं हुआ दो यांखे क्यों है तीसरी यांख क्यों नहीं है यांपर एक पीछे भी होनी चाहिए थी पीछे होनी चाहिए थी तो मैं आँखें आगे ही होनी चैहिए इसके लिए हमारे में इसमें बहुत इंपर्टेन अब गया हां इसका मतलब जो मैं समझा वह आपर से शियर कर रहा हूं इसका मतलब एक इन्सान को सारी परशानियां आफ सब कुर्ण है का अब देखो पीछे आख नहीं लगाई कि पीछे की चीज़ें देखते रहूं और याद करते रहूं और पून जलाते रहूं अपना नई कुछ मत करो पीछे ठीक है हो गया हूगया जो हो गया उसपर आपका कंट्रोल नहीं है आपका कंट्रोल फ्यूचर पर भी नहीं है विह नो डायाँ लेकिन बहुत सारी चीज़े हैं, आपको historical इतने developments हैं, historical इतनी learning हमाँ पास मौझूद है, historians ने इतना इतना काम किया है बड़ा बड़ा, आपको वो जमा करके दे दिया है आप आपको सामने से उसको पढ़ो सामने से देखो, सामने कानों से सुनो और आगे की जिन्दगी को देखो तो आख हमारी जो है वो आगे है आगे की जिन्दगी देखो पीछे की जिन्दगी में मत जीओ अच्छी थी, बहुत अच्छा था बुरी थी, उसने आपको lesson सिखाया, क्या lesson सिखाया बहुत सारे lesson समको आपको कि अगी हम लोग इसके वए ले सकते हैं तो आगे हमारी ले सकते हैं उसकते हमारे यहां कि यहां हुती है अगर यह अ होती और नुकसान होता नुकसान क्या होता सबसे बड़ा नुकसान होता आए दिन फूटती रहती आप देखो उपर वाले ने कैसा बनाया बनाने वाले हैं कैसा बनाया कि आंक सामने वैं लेकिन आप civह कितने एक्स्परियंस हैं और सब तो यहां आते आते कहीं इधर शिफ्ट हो जाती हाथ सिर हलका सा भी शिफ्ट हुआ तो ऐसा प्रोटेक्टिव बनाया लेकर अगर यहां बनी होती आए दिन आख फूटके रहते और आखोंके डॉक्टर के बल्ले-बल्ले-बल्ले हो याती है ना तो यह हमारे बोन्स थी चार बोन्स थी जिनको हम लोगों ने समझने की कोशिश ही ठीक है तो दिये देगे क्लिक स्क्रिंशॉट का कीड़ा हमारा जो है वो आगया करता हुआ आप गेंश लीजिए इसको 1001-1002 दो सेकेंड हमारे हो गए अब आईए हम लोग जो है वो बात करते हैं एक्जियल स्केलेट लगतार तो कहीं आप भी अटेंटिव बने रहे हैं बिल्कुल लगतार क्यूंकि हम लोग आपने सामने नहीं बैठे हुए हैं अगर आप गोर से नहीं सुनेंगे गोर से नहीं देखेंगे और गोर से सुनना और देखना तो 20% है बागी का 80% तो रिविजन पर डिपेंडि बहुत ही फोकस के साथ बहुत अटेंशन के साथ आप रिवाइस भी करते रहेंगे तो यह अपेंडिकुलर है अब आप देखिए स्लाइड प्रेजेंटेशन अपेंडिकुलर जो है वो हमारे साइड के साइड की बोन्स साइड की बोन्स में एक स्कैपुला है और हाथ है हम हमारे हमारा क्लाविकल है यह क्लाविकल कहला है यह सब हम डिसकस करेंगे आगे आगे चलके और आगे अभी हम लोग डिसकस को नहीं करेंगे डिटेल में जैसे डिटेल में हम लोगों इसको भी डिसकस करेंगे हैं हुमरस है इसको हुमरस कहते हैं हमारे रेडियस और अल्ला की हमारे अंदर की तरफ होते हैं पैरों के अंदर की तरफ होते हैं नोट करा नाम और चुंगली जो छोटी उंगली होती है पैरों की वह बाहर की तरफ होती है लेकिन हाथों में अनुटा बाहर होता है और हमारी छोटी लिटिल फिंगर जो है यह हमारी अंदर की तरफ होती है तो जब ऐसे होती है त gema रेडियस जो है वह अने वारेडहिज़न है यका बोन indoors मुझे अंर्ज बोन होती है अनुटे चैने होटे की सफ मुझे धर हमारी की तरह रेडियस जो हमारी जूम भी की तरफ मुझे चैने टो मुझे गए तो मुली बाड़ी परिश्ट होता कि कि अब मैंने बें बड़ा लिक लिए और यहां पर मैंने Collider और इंदर लिख लिया अलना और यहां पर छुंगली पर लिख लिए यहां आप कई हफते कग गौशंदे और पैर दोते रहे kids करते रहे और जो है वो हमारा यह लिखा रहा और रट गया आज की डेट में अब Autonomic Nervous System में चला गया वो Central Nervous System से Central Nervous System में confusion हो रहा था Autonomic Nervous System में Automatically set हो गया है तो अब कोई भी सोते भी पूछता है तो मैं बता दूंगा उसको किसाब अंगुठे की तरफ जो है वो अलना होती है और चुंगली की तरफ रेडियस होती है और चुंगली की तरफ अलना होती है तो हमारे इसमें appendicular skeleton में shoulders आते हैं हमारे arms आते हैं हमारी fingers आती हैं हमारे legs आते हैं हमारे toes आते हैं यह याद रखिएगा कि English में fingers जब हम बोलते हैं तो पैरों की fingers नहीं पैरों के toes हाथों की fingers इसको याद रखिएगा ठीक है नहीं तो click screenshot 1001-1002 आपके पास time था दो second का आपने उसको इस्तिमाल कर लिया होगा चलिए आईए अब हम लोग आगे बात करते हैं functions of skeletal system यह सब बहुत common चीज़े हैं और इस पर हम लोग बहुत जादा time नहीं लगाएंगे लेकिन anyhow फिर भी हमें कुछ तो time लगाएंगे इन important है तो सबसे पहला function क्या है skeletal system का 6 functions बहुत important है सबसे पहला है कि it protects internal organs internal organs को यह protect करके रखता है आप लोग नाम बता सकते हैं अगर मैं आप से पूछूँँगा तो आप लोग नाम बता सकते हैं जैसे brain हमारी थ्रेनियम मुझे चोट लगए इसको नहीं लग़ी होगी हड़ी है यह यह जो है वो हमारे brain को जो ह है वो अंदर रहता है इसको protect करके रखती है वरना आप ऐसे मार दोना किसी के ऐसा हलका सा जैसे हमें इस ट्रेकर मारते ना उसके करम पर इतनी जो है वो यह प्रोटक करके रखता है हमारे लिवर है किड्मी है कितने आप लोग नहीं जवाब देती है तीदेर में तो यह हमा हमारा स्केलटल सिस्टम जो है वो बिल्कुल एक्स लाइक आर्मी इन अनी देश जैसे हमारी आर्मी है वो बिल्कुल मजबूत और हम सब इंटरनल और और सारे common citizens हैं मैं और आप हमको protect करके रखती है तो हम तो इंटरनल और हमारे भी अपनी कुछ ज़रूरी काम है लेकिन ह फसाद करते रहते हैं और दंगे करते रहते हैं एक दूसरे का खुण खराब करते हैं बिना ये समझेगी हम उपर झाल वाले की असल में उससे लड़ दो इव के सिस्टम से लड़ना हो गा ना अपस में क्या लड़ना करना यह ना तो हम लोगों को सद्भाड के साथ रहना चाहिए यह हमारे लिगमेंट को सिखा है यह हमारी पूरांटमाइट बिजियोलोजी को सिखाती है हम पढ़ते ही ऐसे हैं कि एक एक स्केलेडल सिस्टम एक अलग पढ़ता है मस्कुलर सिस्टम अलग पढ़ता है जब कि स्केलेडल सिस्टम अलग नहीं है मस्कुलर सिस्टम अलग नहीं है नर्वस सिस्टम अलग नहीं है डेजिस्टिव सिस्टम अलग नहीं है य आपके या मेरे फुटबॉल खेलते पे अपने physical activity दिक गर्स में डर्यत जब ग्रेटर टो में चोट लग गई तो पढ़नी पाया तो मैं पाउचे दिन पढ़नी पाया अपर और किया आखों से पढ़ता था, कानों से सुन रा था लेकिन मैं कहीं कंसेंट्रेट नहीं कर पारा था, क्यूं? सिर से ले के पैर तक, इदर के हाथ से ले के इदर के हाथ तक, सौरा और्गनिजम ये एक ही है, इसी तरीके से ये पूरा, हम सब इंटरनल और्गन्स अलग अलग हैं, ल क्यूं जानी है, अगा बेकार आपने 40 गंटे कर दीए, तारिख मरुज़ा ने भी 40 गंटे बेकार कर दीए, तो हमारा स्केललन जिस्टम क्या करता है, it acts as an army और इंटरनल और्गन्स को प्रोडेक्ट करता है, जूसरा, यह हमारा स्टोर करता है, रिलीज करता है, फैट को, उसको अपने आपने एक बड़ा mechanism है उसको हम लोग नहीं समझने की कोश्य करेंगे क्योंकि वो microscopic level पर बात हो जाएगी तो हम लोग microscopic level की बात यहां नहीं कर रहें gross पर बात कर रहें तो इतना हमारे लिए काफी है then it produces blood cells white blood cells red blood cells यह हमारे bones का काम है हमारी पूरी immunity जो है वो हमारे खास करके long bones की मजबूती पर depend करती है तो आप जो है मैं जो हूँ वो अपनी long bones की जितनी अच्छी सहत रखें इसकी सहत के जो राज बहुत important है सबसे पहला important राज तो इसका यह कि इसको load देना पड़ेगा जब आप इसको load देंगे तो और इसके अंदर remodeling होती रहती को modeling of modeling remodeling Remodeling होती रहती है और मदूट और मदूट और मदूट होतीت लेकिन वो कोई एक बैलेंस होगा ना अगर उसको बैलेंस को तोड़ देंगे आप तो फिर वह इस्ट्रेस फ्रेक्चर भी हो जाता है कि ओवर लोडिंग की वज़े से हड़ी में बाल बराबर बाल बराबर पता भी नहीं चलता देखने से तो दिख भी नहीं रहा मराई वग 40 मिनिट्स की होनी चाहिए कितनी फिजिकल एक्टिवेटी होनी चाहिए तो पहली क्लास आपको याद करो है ना तो पहली क्लास में हम लोगों ने फिजिकल एक्टिवेटी को डिसकस किया था कि जितनी रेस्टिंग पल्स रेट है हमारी उससे हम 40 परसेंट आगे बढ़ा द चाहिए जो हमारे organism पर extra load डाले को ऐसा होना चाहिए तो उसके लिए हम लोग फिर कभी आकर discuss करेंगे लेकिन जो है वो अगर आपकी मजबूत हड़ियां है अगर आपकी मजबूत हड़ियां है तो आप यकीन जानिएगा आप यकीन जानिएगा कि आपकी immunity भी बहुत strong हो ठीक कैसी हो गई है इसका जो है वो जैली लाइक स्ट्रक्चर सब्स्रेंज भी और इसका केलशियम भी तो यह जड़ती है इमेंस को उठाऊंगा तो यह जड़ेंगे यहाप इसके cells गिरेंगे बहुत बारी बढ़े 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 भी वो सारे cells इसके जड़ते लगाता तो अ तो और चोटे बच्चे भी होंगे तो यह चोटे जो बच्पने में अगर आप जो फिजिकल अक्टिविटी करा होगे और बच्पने से जो आप अच्छा उनको न्यूट्रिशिए खाना किला होगे तो यह आगे चलके उनकी बोन्स को भी कैल्सिपाइड नहीं होने देंग आँख आगे निकिली है आगे लगी आगे का देखो प्रिजेंट में काम करो तो आपको अगर अच्छे बिलट सेल्स तो आपको बोन्स अच्छी रखनी पड़ेंगी अपनी और यह बहुत इंपॉर्टन फंक्चन है स्केलेटल सिस्टम का जो आपके आगे तक जब तक इंपुर्ए ओजाओगे तब भी आपको काम देखेए तो जो लोग यह रिसर्चिस बताती है फिस्कल अक्टिवेटी में जो लोग अपने बच्पने में फिर अपने यूथ में ज़ादा मझबूत होते हैं जादा फिस्कल अक्टिवेटी करते हैं तो उनकी आगे करते हैं इसके बारे में discussion हम और आप नहीं करेंगे क्यों कि हमारे उसका domain का हिस्सा है जैने इट फैसिलिटेट्स movement फैसिलिटेट्स movement movement निकालता है हमारे बॉड़ी को सपोर्ट करता है हमारे पूरी बॉड़ी इसकी उपर खड़ी होती है तो यह फैसिलिटेट्स क्युक्मेंट यह लीवर का काम करता है लीवर रहा हमारे लीवर जो हमारे physics में इस्तिमाल होता है ना जैसे हम लीवर को इस्तिमाल करके भारी से भारी सामान यह जदा जदा तेज जो है वो motion हम अख्तियार कर लेते हैं, हम ले लेते हैं, तो यह जो है वो हमारा it facilitates our movement, it facilitates our movement, और यह हमारे जो है वो body को support भी करता है, ठीक है, अब यह कि joints क्या होते हैं, तो joints जो हैं वो एक articulation होते हैं, क्या होते हैं हमें आपको मालूम है, anatomically हम उनको articulation कहते हैं, joints भी बोलते हैं उनको commonly, लेकिन also known as articulation या articular surface, अगर articular surface कोई आपसे बोल रहा है, तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि वो joints के बारे में आपसे बा joint हमारा तरे-तरे के joints हो सकते हैं, तरे-तरे के types of joints हैं तो उसके बारे में हम लोग आप फिर बात करेंगे, लेकिन अभी देखिए number and distribution of human body, number and distribution of human body joints, तो सबसे पहला तो देखिए आप पड़ते जाहिए इसको, skull, 86 number of joints, throat and neck, 6 number of joints, thorax, 66, यह सब मतलब joints कितने होते हैं, skull में bones कितनी हैं, 22 bones हैं, joints कितने हैं, 86 joints हैं, throat and neck में 6, thorax में 66 joints हैं, spine और pelvis में 76, आगे ऐसे आप पड़ते चले जाहिए, इसको आप अच्छे से समझ जाते हैं, तो total joints हमारे पास कितने हैं, 360, आप यह 360 कैसे याद रख सकते हो, आप यह 360 कैसे याद रख सकते हो, आप 360 degree से याद रख सकते हो, आप में सही किसी ने कहा था, 360 degree, 360 degree से, इसको ऐसी learning को क्या बोलते हैं, total number of joints are 360, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ, 360 degree, तो हमें इस टाइप की learning को क्या कहते हैं, जब आप पहले से जो learning आपको आती हो, पहले से आपको कोई learning आती है, और आप जो है, वो उसको commonly आप वैसा बोल दें, आप इसको जो है, वो वैसा बोल दें, कि जो है, वो नई जो learning है, आपकी, नई जो learning है, वो उससे आप attach कर ले, पहले जो आती थी आपको learning, उससे नई learning आपने जोड दी, तो ऐसी type of learning को क्या क कहते हैं आपने कभी कभी जेयरेफ के paper में सवाल आता है MP08 के paper में सवाल आता है क्या कियाते इसको इसको कहते है Associative Learning जोड देने वाली Learning आपस में एक दूसरे के जोड देने वाई okay तो 360 saute degree OR total number of joints ARE 360 in numbers okay तो यह धीय क्लिक के screenshot आ गया आपका 1001, 1002 आपने screenshot इसका ले लिए है आईए देखिए अब हम लोग बहुत interesting part की तरफ जा रहे हैं बहुत interesting part है types of joints in human body कितने types के joints होते हैं हमारी human body में इनको हम लोग discuss करेंगे मैं अपना तजरुबा आपसे बता रहा हूं चुकि मेरा खुद का personal, मेरी personal problem थी और यह commonly जो है वो यह physical activities related students होते हैं उनकी भी यह common problem होती है यह types of joints में बड़ा उनके नामों में बड़ा घपला हो जाता है वैसे तो बड़ अच्छा याद रहते हैं immovable slightly movable freely movable यह तो बहुत आसा नहीं से याद होते हैं लेकिन इनके जब हम anatomy और physiology की field में आते हैं तो हमें जो है वो बड़ी दिक्कत होती है क्योंकि उसके technical terms हमको याद नहीं होते हैं अच्छा याद क्यों नहीं होते हैं क्या हमारे पास brain कम है physical activity की जो students है क्या उनके पास brain कम है और जो medical sciences के लोग है उनके पास जदा है नहीं ऐसा नहीं है हमने उसको इसको इस्तिमाल उस तरीके से नहीं किया जिस तरीके से इसको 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 समझने की कोशिश करते हैं दिए जो टाइपस ज्वाइट्स हैं यह दो तरीके के हम पापस है ना दो तरह से पढ़े जाते हैं structurally और functionally तो आप देए अभी हम लोगों ने structural और functional पढ़ा था ना अगर आप anatomical और physiological field में आप इसको anatomy physiology की field में बोलेंगे तो structure किसको बोलेंगे anatomy को बोलेंगे functional किसको बोलेंगे physiology को बोलेंगे यानि की joints की types जो है वो anatomical types भी होती है और physiological types भी होती है तो अब हम लोग जो है वो discuss करते हैं कि कितने होते हैं तो functional भी physiological joints भी तीन होते हैं यानि की functional level पर काम करने के अनुसार काम करने के अनुसार उनका नाम रखा गया और structural वो भी तीन types के के होते हैं anatomical joints हैं वो भी तीन तरह के होते हैं आई हम लोग डिसकस करते हैं तो सबसे पहले structure discuss करते हैं क्योंकि structure बहुत important होता है अगर structure ना हो किसी भी चीज़ का उसका function होना फिर माइने नहीं रखता कई जोगे ऐसा होता है कि functions खतम हो जाते हैं अगर structure structure बरकरार रहता है structure established रहता है structure के अंदर मजबूती होती है जैसे मिसाल के तोर पे आपने खिले देखे होगे red fort आपने देखा आपने जो है जैपुर में जाहिए उदापुर में जाहिए तो वहाँ आपको किल्ही दिखाई देंगे. तो किल्हों का आज structure बागी है. फंक्षन खतम हो गया. खिल्हों का function कुछ और हुगा करता है। महलों का function कुछ और हो थै глаз. उसका function कुछ और होते थैं. आज किल्हों का. खिल्ह कैको होते थैं ? वो हमारे production के area हो देते हैं वो किले का structure बर करार है उसके अंदर का functions खतम हो गए तो structure बर करार रह जाता है और function अक्सर जो है वो गायब हो जाता है तो आईए structure के बारे में हम लोग बात करें कौन कौन से तीन है तो सबसे पहला तो होता है उसका anatomical नाम है Fibrous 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 याद रखिएगा जिसको हम लोग Immovable बोलते हैं इम्मूवेबिल उसको कहते हैं Fibrous Fibrous कहा होता है हमारे Immovable जो नहीं हिलता आपको सबको मालूम है sutures जितने भी sutures हैं ऐसे जैसे दो कपड़े आपस में सिल दिये गए ऐसे मजबूत और वो लाइने पड़ जाए है ना उसको हम लोग जो है वो sutures बोलते हैं वो sutures जो हैं वो Immovable होते हैं देन दूसरा होता है Cartilaginus Cartilaginus मैं हलकल के इसलिए बोल ला हूँ ताकि आप उसको मेरे पीछे पीछे दो रहाए ये आपकी pronunciation बहुत अच्छा होना चाहिए इसको बोलने में जबान को जमनास्टिक देने में थोड़ी से परशानी आती है Cartilaginus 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 याद रखिएगा यानि कि Partly Movable Partly Movable हमारा जो जो जॉइंट है Partly Movable कौन-कौन से हैं तो हमारा एक तो वो इस्पाइन के हैं Freely नहीं है और नहीं Movable है थोड़े थोड़े हिलते भी है या आगे पीछे ऐसे ऐसे साइट से ऐसे भी हो जाते हैं और हमारी रिब केज जो है यह स्टरनम से यह जो है वह स्लाइटली Movable है पॉर्टली मव मेबिल या स्लाइटली और यह फूरी होती तो क्या होता है यह यह हमारी स्पाइन अगर फूरी होती तो यह तो हमारा दिल तूट जाता है वो तूटना नहीं बलगी कैसा दिल तूटना आने कि हमारे दिल में घुज गईए ऐसा हो ऐसा accident में हो जाते हैं बहुत से लों में बढ़े फसोस के साथ है नहीं हाथसा हो जाता है तो वह जाता है पर एक्सदेट हो जाता है लुए हमारे नेचर ने बना के निजक दिया डिया है यह सिर्फ slightly more available होते हैं इसी तरीखे रिब्स आगर आप स्पाइनल कॉलम रिड़ की हड़ी अगर ये फ्रीली मूवेबिल होती है ऐसे जैसे ये जॉइंट तो क्या होता हमारी नर्व जो इसके अंदर जारी होती है वो सेफ नहीं रह पाती और वो ताल तूड जाते और एक भी नर्व तूड जाए तो हमारा कोई एक बॉड़ी पू है ताकि soft organs और जो crucial organs हैं उनमें movement भी होता रहे healthy भी रहें वो bones और जो हमारे organs जो crucial है हमारी लाइक के लिए उनकी भी safety होती रहे उनको injury ना हो then हमारे पास synovial joints ये physical activity वालों को इसका जो है वो anatomical नाम पता है और synovial joint को ही जो है वो physiological नाम से भी पुकारेंगे जबकि physiological नाम इसका कुछ और होता है वो हम लोग आगे चल के discuss करेंगे तो वो कहा कहा होता है synovial joint के बारे में हम सब जानते हैं वो हर तरफ जहां आप body हिला सकते हो सब synovial joint है क्या shoulder और क्या उंगलियां और क्या ये और क्या पोनी क्या घुटना सब हमको पता है इसके बारे में ठीक है तो आएए चलिए अब हम लोग बात करते हैं physiological functional types of joints तो functional types of joints जो हैं वो हमारे पास तीन हैं हमें आपको मालूम हैं पहले से सिनार्थ्रोसिस सिनार्थ्रोसिस मैं फिर बोलाओ सिनार्थ्रोसिस नो मोबिलिटी जॉइन इसके अंदर कोई mobility नहीं होती यह जो functional type of joint और structural type of joint हैं इनके नाम अलग अलग हैं इनका काम सबका एक सही होगा नाम अलग अलग है लेकिन टेक्निकली मैंने आपको बोला था ना एक फिल्ड में अलग नाम जूजली फिल्ड में उन्हीं चीजों के लिए functional हो गए तो अलग नाम उनकी अलग शब्दा वली इसलिए आपक immoveable, no mobility तो sinarthrosis functionally ऐसे ही होते हैं जैसे fibrous joint होता है लेकिन चुकि वो physiology में आते हैं इसलिए sinarthrosis कहलाते हैं जब वो anatomy की field में चले जाते हैं तो वो fibrous कहलाते हैं मेरे खेल से मैं अपनी बात समझा पा रहा हूंगा आपको तो sinarthrosis और fibrous confusion मत create करिएगा आपको याद करने की ज़रूरत है बस 108 की माला जप लीजिए और फिजियोलोजी के धर्म में आ आ गए हैं आप आपने ये धर्म करण कर लिया तो अब आप जो है वो इसमें आ जाईए और इसका जाप करिए sinarthrosis fibrous, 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 sinarthrosis, fibrous, sinarthros fibrous तो आपको पता चल जाएगा कि sinarthrosis और fibrous एक ही joint होता है नाम टेक्निकल ही अलग-अलग है एक फिजियोलोजिकल नाम है एक अनटॉमिकल नाम है एक अनटॉमिकल नाम ओके देन सेकंड टाइप फंक्शनल जुएंट इस एंफिय अर्थ्रोसिस एंफिय आर्थ्रोसिस यह limited mobility है अब आप समझ गा होंगे हैंने कार्टिले जिनस कार्टिले जिनसका इसकी प्रेक्टिस करनी है यह आपको 108 बर कार्टिले जिनस एंफिय अर्थ्रोसिस देन हमारे पास जो है वो डाय आर्थ्रोसिस free mobility तो anatomical नाम of diarthrosis is synovial joint technical name of anatomical name of synoarthrosis is fibrous anatomical name structural name of limited mobility joint is cartilaginous तो हमको confusion नहीं होना चाहिए आम तोर से physical activity के जो students होते हैं उनको शुरू में याद करने में परशानी बहुत होती है क्योंकि उन्होंने याद करने के जो उसूल है जो सिद्दान्त हैं उनको adopt नहीं किया होता है क्या सिद्दान्त है दो सिद्दान्त बहुत important है एक repetition और दूसरा helping others in learning तो अगर आपने दूसरे को help किया है तो आपका repetition automatically हो रहा है और मज़े में भी हो रहा है आपको तीन आते हो इनी टर्मस के साथ मतलब मैं taken for granted एक example ले रहा हूँ सिर्फ किसी को यही आते हो इसके अलावा उसको छटा कोई नाम ना आता हो सात्मा कोई नाम ना आता हो सिर्फ यह छे नाम आते हो आप यकीन जानिएगा वो खस्में खाखा के मर जाएगा कहता रहेगा कि भाईया इसके अलावा मुझे कुछ नहीं आता सामने वाला आप मानने को तयार नहीं होगे क्यों क्योंकि वो सेनर्थरोसेस एमपे अर्थरोसेस डायर्थरोसेस सेनोवियल इसके वो खस्मों के आपकी परस्टिलेटी निकर गड़ गई आपका केरियर डिवलप होने में आपको मदद मिलेगी और आपके जूनियर साथ की रेस्पेक्ट करेंगे आपको सलाम टोकेंगे इनसान को चाहिए क्या अच्छे नाम से इनसान याद करे और उसको वो इज़त दे जो उसकी इज़त है लेकिन इज़त काम से होती है मैंने आप सो पहले भी कहा था कि दुनिया में बाई बर्थ बाई बर्थ किसी की कोई इज़त है हाँ हर इनसान की इनसान होने के नाते सब की इज़त बराबर है इन्सान होने के नाते चाहे वो इंडिया में पैदा हुआ चाहे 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 अमरीका में हुआ चाहे बीहड जंगलों में पैदा हुआ सारे इन्सान, इन्सान होने के नाते सब की इज़त बराबर है थैंने अपरान इसको कहता है हमने आदम की ओलाद को इज़त दी है तो जिसको उपर वाला इज़त दे दे जिसको शिरी सरस्वती इज़त दे दे जिसको अल्ला सुभानों टाला इज़त दे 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 तो उसकी कौन पर इज़त ही करेगा नहीं अब ये सबकी इज़त तो बराबर हो गई अब इन में जादा इज़त वाले कौन तो मैंने पहले भी आप से डिसकस किया था कि जादा इज़त वाले वो लोग होंगे जादा इज़त वाले सिर्फ और जिर्फ वो लोग होंगे जिनके कर्म अच्छे होंगे जो जितने अच्छे कर्म करेगा समाज अच्छे कर मतलब तमाम इंसानियत को जो लोग grow करने में develop करने में जो लोग जितना ज़ादा समाज में contribute करेंगे उनकी उतनी ज़ादा इज़त होगी मैं अपने लेविल पे जैसा भी contribute कर पा रहा हूँ तूटे पूटे अंदाज में मैं कर रहा हूँ तो आपके दिलों में मेरे लिए क्या इज़त है क्या स्टेटस है वो आप जानते होंगे बहुत अच्छे से तो ये पूरी इंसानियत का मतलब कोई बाई बर्थ कोई किसी की अक्स्टर इज़त नहीं हो सकती सब बराबर politician है powerful politician है powerful पैसेवाले हैं बहुत ज्यादा पैसेवाले हैं इतने पैसेवाले हैं कि आपको पता ही नहीं आपके बस कितने पैसे लेकन उसके नाते और किसी गरीब की इज़त बराबर क número 9 दोनों के rights बराबर के हैं क्यों ज़ादा हो जाएगा इस द में वो ज़ादा हो जाएगा जो अच्छे कामों को समाज में करेगा अच्छे काम क्या अच्छे काम वो जॉब आप तमाम humans को develop करने की कोशिश करेंगे तो आपके काम अच्छे कहलाएंगे अगर आप humans को रोक देंगे humans के growth and development को रोक देंगे तो आप अच्छे नहीं कहलाएंगे neutral रहना भी इनसानों की वो नहीं है ना किया ज़्यादा चलने तो ना जी ना आपको तो अच्छा contribution देना ही पड़ेगा तब आप अच्छे कहलाएंगे वरना अगर ऐसी चलाएंगे तो कहते हैं यह तो मौका परास्त है यह तो बन्दा बुरे अलफाज विकर होते हैंगे तो इसलिए मेरा कहने का आपका अकार पर रहे बस इतना सा है कि अगर आप इन functional और structural नामों को याद कर लेंगे तो आपकी इज़त बढ़ जाएगी क्योंकि आपने कुछ काम किया है कर्म आपने किया है और अब आप दूसरों को share कर रहे हैं तो आपके पास अगर एक चीज भी है ना एक चीज एक चीज की ग्यान है एक चीज का आईलम है तो आप वो दूसरे को दे दीजिए आपके लिए दस रास्ते और खुलेंगे ठीक है यह सीक्रेट है अच्छा देखिए अब यह एक वाइट एक एक्सपेरिमेंट है तो नो एबाउट दस सेनोवेल फ्लूट हमारे जो प्रोफेसर मेहदी हैसंसर देना उन्होंने यह एक्सपेरिमेंटन को कराया और वैसे तो आप सेनोवेल फ्लूट के बारे में समझ नहीं सकते क्यूंकि वह लाइफ वाडि में होता है दो चार घंटे में वह सूप जाता है खतम हो जाता है सिनोवेल फ्लूट डेट बोडी से तो दो अपने कुछ राइट्स होते जिनको मैं आरवाफ सल्यूट करता हूं, सलाम करता हूं. उनकी वज़े से मैं आपसे इतना बहुत कुछ शेर भी कर पा रहा हूं आज. उन्होंने हमको यह एक वाइट एक्सपरिमेंट करवाया था. उसमें उन्होंने हम से दो अंडे मंगवाए जंबने और अमसे बडा से जग ले कर facult आप लोगशाब आखें बंके लेजा हमने सब आखें बंके ली बोले अब आप RCमें हाट ढांड दलिए। और इसको फील करने की कोशिश कीजिए। इसका देख़िए। इसकी इसकी चिकन हट कैसी है। आप इसको देख़ए इसकावेट कितना है। आप इसको देखिए इसका texture कैसा है आप इसको देखिए इसकी viscosity कितनी है वो सारी चीजें feel करिए आँखें बंद रखिएगा आप देखिएगा नहीं और सिर्फ आँखों से उसको feel करिए अपने हाथों की skin receptors आपके जो है skin receptors आप उनसे feel करिए कैसा लगता है आपको जैसा आप बस खतम चैप्टर अब क्या sinuvial fluid तो sinuvial fluid जो है वो उन्होंने किताबों में बोले कि मैं आपको 10 lecture देता आपके समझ में नहीं आता अब आपको एक बार में समझ में आ गया अब बस इसका chemical composition और समझ लेजिए इसका chemical composition भी वही composition है जो एक वाइट का composition तो आईए चलिए करने में काम करोगे तो इज़त मिलेगी अच्छे काम कर सकते हैं तो यह एक वाइट एक्सपरिमेंट जो है वो लोगों से करना लेकिन जायसी बात है इतना time हम लोग के पाद नहीं है तो आप इसको अपने घर पर कर सकते हैं जो लोग कर सकते हो जिनके घरों में अंडे आत प्लीज वो लोग इस experiment को जरूर करें आँख बंद करके करें इसको करें देगे मैंने आप से कहा है एनॉटमी आपके दिमाग में आपके वजूद में आपके existence में जगे बनाएगी तब जब आप अपने पीछे की life में कुछ कुछ बदलाओ करेंगे अगर आप बदलाओ नहीं करेंगे अगर आप अल्टरेशन कुछ नहीं करेंगे तो आप यकीन जानी है नॉटमी अपने पास आपके पास बतलब टुकड़ों में आएगी तो ही ही आपके पास पता ही आपको यह स्कल होता है यह फेस होता है यह हमारी यहां हम एक्स्ट्रा क्या लेने बैठे हैं उसके लिए आपको अपनी लाइफ स्टाइल में चेंज करने के बाद पिर आप समझ सकते हैं चीजों को कि अनॉटमी ने कितनी जगे आपकी बना लिए तो यह एक्सपेरिमेंट मैंने आपको बताया कैसे होगा आप उसको करिएग लेकिन लोग कर सकते हों वो करियेगा जिनके घरों में नहीं याता मैं उन से नहीं कह रही दृष बहुत से लोग होते हैं उनको केला नहीं पसंद तो क्या मतलब है वो बुरे हो गए नहीं अपनी पसंद है अपनी फूड इंटेक अपना अपना कलचर है हलागी food जो होता है वो कोई culture नहीं है culture का हिस्सा है culture नहीं है food असल में आपकी body का fuel है food जो होता है वो आपकी body का fuel है आप कैसा अपना fuel आपको देते हैं आपका existence वैसा बनता है इसको उपर हम लोग जो है वो अगली class में discuss अच्छे से detail में तोड़ा सक करेंगे lecture के शुरू में फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे ओके फाइन यह click screenshot हमारे सामने आ गया आप लोग इसको केस लीजिए 1001-1002 अब आप आईए synovial joints के types कितने हैं तो हम लोगों के कई तरह के joints होते हैं तो एक तो इसको direthrosis कहते हैं मैंने bracket में direthrosis लिग दिया है ताकि यह direthrosis आप अच्छे से बार-बार देख लें देख लेंगे सुन लेंगे direthrosis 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 सुन लेंगे देख लेंगे और फिर 80% आप revise करेंगे आपका 100% direthrosis आपके से में आ जाएगा direthrosis क्या नाम है physiological technical नेम है यह anatomical technical नेम है आप सब आंसर दे रहे हैं क्या अंसर दे रहे हैं कि physiological है तो यह और सैनोवियल क्या है सेनोवियल जो एवो टेक्निकल नाम है anatomical anatomy का नाम है और diathrosis physiology का नाम है तो सबसे पहला joint बहुत सारे तरह तरह के joint होते हैं planner joint है planner joint जो है वो आपस में यह एक दूसरे के उपर अड़ियां इसकी जो है वो ऐसे ऐसे करके बस हलके हलके वो गूप करते हैं यह जो हिस्सा है हमारा जो आपको दो कारपल मिलके आपस में joint बना रही है यह joint जो है हमारा प्लैनर या gliding joint के नाम से हम लोग आम तोर सा physical activity के professionals हम लोग gliding joint के नाम से जानते हैं इसका technical नाम जो है वो प्लैनर वो होता है और इसमें limited range of motion होता है gliding motion एक तुसरे को पर glide करते हैं बस ऐसे और कारपल dons में होता है और हमारे टखने के नीचे तखने के नीचे तखने में हम ने जए वह एक deltoide ligament जो एक muscle के नाम पर है डटोड मसल शोल्डर मसल के नाम पर जो है वह एक कारपल जो हिस्सा है यहां पर हमारा यह भोन होती है इनके बीछ में दो बीच में जुन बनता है उसको हम प्लैनर जूइंट के नाम से कहते हैं तो अब हम लोग आगे बर्थाटे हैं यह हिंज जॉइंट बहुत कॉमन है हम फिसिकल एक्टिविटी के सारे professionals hinge joint को जानते हैं Elbow में होता है Elbow is the very prominent example of the hinge joint हमारा knee joint ये hinge joint है hinge joint वो joint होता है जो एक plane पर काम करता है ऐसा ऐसा अगर ये मेरा wrist ऐसे ऐसे काम करता तो ये क्या हो जाता hinge हो जाता ना ये अगर ये ऐसे ऐसे काम करता सिर्फ यह हिंज जॉइंट हो जाता ना यह हिंज जॉइंट हो जाता लेकिन क्या यह हिंज जॉइंट है नहीं हिंज जॉइंट नहीं है यह तो बहुत सारे काम करता है यह ऐसे से भी करता है यह उपर नीचे ऐसे भी करता है तो आपका हिंज जॉइंट एक पर्टिकुलर एक्सिस प बैटे हूं laptop is flap उसका जो है यह भी hinge joint होता है आपने इसको ऐसे खोला ऐसा बंद किये जैसे तरवाजी या खिड़गी की तरह वह भी लेकिन अभी आपको पता है एक screen जो है वो laptops की yoga screen के नाम से भी laptops है yoga screen yoga screen कौन से screens है yoga screens वो screens है जो 360 गुम जाते हैं ऐसे मोड़ जाते पूरे flap हो जाते हैं अलग हो जाते हैं योगा को बिल्गुल बदनाम कर दिया हमने हमने योगा को यही समझा कि जो जितना जादा जबादा योगी है यह मिश्णोमर है मायफिक वीजिए योग के लिए हिए योग के बारे में बात करेंगे योग है जिसको हम लोग समझते हें के यह योग है कि आसन कर मतलब हमेशा था नहां को समझते था स्वाहन समझते था यूग जी समझते थे योग क्या है असल में यह हमारी बुद्धी ब्रश्ट हो गई है कल यूग में जो हम नहीं समझ पा रहे है कि योग असल क्या है चलिए आगे कभी हम लोग और बात करेंगे इसके उपर तो यह देखिए हमारा हिंज जॉइंट पूरा हो गया और यह क्लिक स्क्र को क्या क्की क्याजर्ण कहुंजट पैसकी सर्वाइकल टी टी फ़ा ठोरेक्स टी फ़रत अया यह दो फडिलटा जो है वह आपनी पोजिशन के हिसाभ से इनको ऐसे फिर नाम दिये गए डिवहर धी C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7 ऐसा कर रहे हैं सर्वाइकल 1, सर्वाइकल 2, सर्वाइकल 2, ऐसे फिर उसके बाद जो है थोरेक्स थोरेसिक होती है तो ती 1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9 ऐसा कर रहे हैं फिर उसके ल 1, L2, L3, L4 फिर उसके तो यह अपने अपने तो यह C1 और C2 में यह PIVOT JOIN पाया जाता है जो आपने देख रहे हैं आयरो वह ऐसे ऐसे करके भूमता है अपनी तरफ से ओके फाइन तो यह हमको और आपको इसके बारे में हमको मालूम चल गया है न हमारा हाथ जो है यह PIVOT JOIN पाम अफ़ धे तू बी तू बी टूरन अप एंड डाउन अभी कहते हैं सुपाइन पोजीशन में लेडना या सूपीनेशन और जब आप फेटके बन सीने के बन लेड़ जाओ तो उसको कहते हैं रो नेशन हमिन आपको सबको पता है तो इसी तरहीके से यहारा है स्पाइन पीछे का हिस्सा है नहीं है तो यह हमारा हो गया सूपी नेशन आप फिकर में भी देख रहे हैं फिर यह आ गया प्रोनेशन हम लोग जब मूवमेंट में आएंगे तो उसमें यहां पर और अच्छे दिटेल में हम लोग इसको समझने की कुश्य करेंगे तो यह जो है maintained हमारे रेडियस और ऑँला यह जो है वो फैवर्ट बोन्स है five बोन्स कौनसी है सी सी टू और रेडियस और ऑजाः थीक है ऑके फाइन तो एक screenshot आ गया, condylite joint, यह जो है वो ऐसे-ऐसे move करते हैं, जब हमारा हाथ ऐसे-ऐसे move करते हैं, यह हमारे पास joints हैं, इनको ellipsoidal joint भी कहते हैं, ellipsoidal joint भी इनको हम कहते हैं, और यह जो है वो दो axis पे काम करते हैं, जैसा कि हमको जो है वो wrist और fingers में हमको दिखाई दे रहा हैं, यह जो है वो which can move both side to side and up and down, ठीक है, side में यह ऐसे-एसे लट्टू आप देख रहे हैं, यह दो लट्टू आपस में, ऐसा, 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 तो यह हमारा जो है वो condyloid joint, ठीक है नहीं, तो यह screenshot आपका आ गया, अब यह देखिए saddle joint, saddle type of joint, यह saddle मैंने आपको बनाया है, आपको इस saddle joint नहीं है यह, यह saddle है, saddle किसको बोलते हैं, हाँ, तो आपने बताया भी, अच्छे कुछ लोगों को मालूम है, saddle कहते हैं, वो जो घोड़े के ऊपर, जो कहते हैं, जिसके ऊपर rider बैठता है, और यह जो दो flaps है, यह उसकी inner thighs, यह inner thighs जो है, यह कौन सी हिस्सा होता है, यह medial ह कुछ ऐसा ही होता है, जैसा यह ऊपर, कमर के ऊपर का जो हिस्सा है, यह इसको saddle बोलते हैं, ठीक है, यह उंगली में आप देख रहे हो ना, जहां पर यह arrow बनाया है, आप उसको अपने उसमें, स्क्रीन पर जूम करके देखो, तो आपको दिखाई देगा, यह saddle type of joint है, आप अंगूठा, अंगूठे में, और इसकी range of motion जादा होता है, कॉंडिलोईड में कम होता है, कॉंडिलोईड में कम है, और इसका range of motion तरह तरह का है, circumduction भी है, literal भी है, medial भी है, तरह तरह के, वो आगे हम लोग discuss करेंगे, उसके, anyhow, तो यह thumb joint में होता है, इसकी आप भी, यह भ बाद में screen आई है, यह screen, यह screen जो है, वो cadaver की है, live cadaver की है, और यह बहुत पुरानी हो गई है, तो इसको जोड जाड के, किसी dedicated आत्मी ने उसको समाल करके, अपने पास, उसको original form में रखने की कोशिश की है, anyhow, तो यह हमारा click screenshot आ गया, तो saddle joint भी हमको आपको अच्छे से अच्छा तो इसके बारे में पता भी नहीं है, तो ball and socket joint हमको आपको सबको पता है, कि इसमें जो है, वो एक ball होती है, और एक socket होता है, socket हमको आपको सबको मालूम है, वो मैं आपको दिखाय देता हूं, जैसे for example, यह मेरे पाद hip bone है, hip bone है, right, यह देखिए, यह socket है, ठीक है और, sorry, यह देखिए, यह ball है, this is ball, यह ball यह socket में fit होती है, यह ball, यह socket में fit होती है, यह ball है, और यह जो है, वो हमारा socket है, यह hip bone हमारा ऐसे है, और यह वह हमारा अभी देएंसमें कर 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 की आवाज आ रही है एक घंडी एक आपस लघ्र कर मुझे सुनाई अब कर देरी की को पाता ना हम यह जो कर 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 तो मुट्रिक नेध्ल मृड्य मोकिह सुनाय जो है वो लुब्रिक होता लुब्रिकेंट होता है वो चिकना पदार जो आप मोट साइकल वगरा में डालते है पेट्रोल के साथ ताकि इंजन में आपस में रगड़ना हो जब वह पेट्रोल को चलाए तो इसी तरीके से इसमें भी अगर दो हट्टी आपस में रगड़ेंगी तो बहुत दर्द होता है बहुत तकलीफ देट चीज होती है अगर सिनोवियल फ्ल्यूड कम हो जाता है तो सिनोवियल फ्ल्यूड आपका होना सही मातरा में बहुत जरूरी है ताकि हमारे आपके जॉइंट काम कर सकें तो यह बॉल एंड सॉकेट जॉइंट कहां कहां होता है हमको आपको बहुत ठीक है नहीं आप यूट्यूब पर मैंने यह एक लिंक दिया बहुत सारे अच्छे वीडियो आपको मिल सकते हैं लेकिन मैंने एक दिया है चोटा सा है चार पांच मिनिट का होगा शायद यह और बहुत अच्छा साइनोवियल जॉइंट को इन्होंने डिस्क्राइब किया है आप इसको जरूर देखिएगा इस लिंक पर जागर के ठीक है तो यह क्लिक स्क्रीन शॉट हमारे पास वह कीड़ा आ आपके पास टाइम है 1001-1002 दो सेकंड आपके पूरे हो गया आपने स्क्रीन शॉट ले ली होगी आईए अब हम लोग बात करते हैं नाम को मुझे मैसेट पर या इमेल पर बर एजुकेशन एट पीट वाल ले डट कॉम अःट पीएवाले ड्ट गॉम उस पर आप इमेल डांच आल यह या लखीए और बताइए मुझे को फीडबैक दीजिए कैसा लगा आपको आपने मुझे तो यह आशा है कि मैं शाहिद आपको तो समझा पाया हूँ उसको आप लोग मुझे feedback भेजेंगे तो मुझे और अच्छा लगेगा और अच्छे तरीके से हम लोग मेनद करेंगे ठीक है तो अब हम लोग बात करते हैं anatomical position इसको हम लोग बोलते है anatomical orientation and directionality के उपर भी हम लोग बात करेंगे तो anatomical position क्या position होती है तो anatomical position वो position होती है जिसमें हम बिल्कुल सीधे खड़े हो जाए अभी मैं भी खड़ा हो जाओंगा आप सब लोग भी अपनी अपनी जगे खड़े हो जाएगा जो भी इसको देख रहा है सुन रहा है जैसे भी जहां तक मेरी आवास जा रही है वो सब लोग खड़े हो ज पीचे के पैठे पैठे आप भी थख गया है ना तो blood circulation अच्छा हो जाएगा interest आपका change हो जाएगा digression इसको बोलते हैं digression d-i-g-r-e-s-i-o-n digression digression कहते हैं बतलब ऐसे teaching methodology जिसमें आप main topic पढ़ा रहे है में topic पढ़ा रहे हैं main topic से हट गए क्योंकि हमारा brain कुछ ही minutes के लिए एक उस पर concentrate कर पाता है फिर वो कुछ और सोच लोगता है तो आप क्या करें यह psychology इस्तेमाल कर यह brain की और जो है वो कोई दूसरा topic लीजिए लेकिन वो related हो इसी main topic से तो अगर आप ऐसे करेंगे तो इसे कहते हैं digression और फिर व T V I A T I O N तो आईए हम लोगों का यह integration भी हो जाएगा तो आप फिसिकली सब लोग अपनी जहां तक मेरी आवास जा रही है वहां पे आप सब लोग खड़े हो जाएगे मैं भी खड़ा हो गया ओके shoulder आपका जो level है यह shoulder level जिसका चोड़ार के नीचे आपने दोनों पैरों को यह सब्सक्राइब और उतना पहलाएंगे जितना आपके shoulder level है shoulder level पर हाथों को ऐसे हमें गुटने सीधे बिल्कुल straight गुटना इसे नहीं मोड़के नहीं गुटना सीधा हना सीधे गुटने के साथ रहेंगे जैसे यह फिगर में आपको दिख रहा है हाथ जो है वो साइड में यह पाम जो है ना यह सामने आपकी लैपटॉप पे आपके स्क्रीन पर सामने ऐसे जैसे मैं अगर आपके सामने खड़ा होता तो हम दोनों एक दूसरे के आपके साईड में हमारे हाथ हो जाएंगे थे हमारे हाथ एक ऐसे मुड़ जाते तो ऐसे अंदर हो चानि है पर हम हाथ ऑपने जन्याओड हमारा बाहर लूट ह Jersey दौन आपके और अंगलिया हमारे लटकी होंगे ऐसा नई बंद टाइट भी नहीं बिल्कुल नैचरल जैसे ऐसे हो इसे रहे है इस्ट्रेय बिल्कुल कमर भी इस्ट्रेट से खड़े ज्याएए निजबा सामने स्ट्रेट आइसे देखिए अगर आपका ये अगर फ्लोर से को आपकी आन्खों पर जो दहां दे장님 वहों इन tyr ad की का वो बनाएगा आप ऐसे करके देखिए बिल्कुल स्ट्रेट खड़े हो जाएगे और ऐसे अपने सामने देखते रहेंगे तो इसको हम बोलते एन अटॉमिकल पोजिशन जितने भी जॉइंट्स की पढ़ाई होती है जितने भी प्लेंट्स की पढ़ाई होती है वो सब अ पोजिशन की इंपॉर्टनस हमको तब समझ में आएगी चलिए अब हम लोग बैठ जाते हैं मैं भी बैठता हूं आप भी बैठ जाएगा ओके फाइन तैंक्यू वरी मॉच आप लोग सब अपने पनी जागे खड़े हुए अच्छा हुआ ब्लेट सर्कुलेशन आपका थो अकेला मान के चलिए शिर्फ अकेला इंसान है आप बताओ उचोटा या बड़ा नहीं पता ना क्यों कोई रफेरेंस नहीं है रफेरेंस के लिए उसको दूसरा आदमी चाहिए तो दूसरा अदमी जब होगा तब वह लंबा होगा या ठीक ना होगा अगर वह कोई तीन बहुत हलका हो और मेरे लिए नॉर्मल हो लेकिन किसी के यह पूरा मुग लाल हो जाया जान निकल जाया उसकी आंक पट जाया उसकी मगर उठाना पाए तो 50 kg ना तो हलका है न भारी है 200 kg ना हलका है न भारी है depend करता है कि कौन उसको इस्तिमाल कर इसी तरीके से anatomical position में बहुत सी चीज़ें अब देखिए यह हर चीज़ अनोटोमिकल position में body आती है तो उसके reference में हम चीज़ों को directions को समझने की कोशिश करते हैं anatomical structure के orientation को समझने की कोशिश करते हैं देखिए आपको यह figure के right hand side पर आपको दिखाई दे रहा होगा ना superior उपर की तरफ लिखा हुआ और inferior नीचे की तरफ लिखा हुआ एरो बाजारा नीचे ठीक है तो superior मतलब जो चीज़ body में उपर की तरफ जाएगी उसको superior बोलेंगे जिसको हम टुंडी भी बोलते हैं our navel is inferior to sternum सही है ना sternum के reference में inferior है लेकिन thigh bone के reference में thigh bone जिसको femur भी बोलते हैं thigh bone के reference में हमारी navel superior या inferior है तो आप बताओ के superior है क्योंकि वो ऊपर की तरफ है तो कोई चीज़ अगर हम ऊपर और नीचे के reference में बात करेंगे तो anatomical position में हम उसको anatomical term में superior और inferior बोलेंगे ठीक है नहीं ओके देन आप देख रहे हो एक red line बीच में पड़ी है medial medial line जो बीच में हो body के बिल्कुल बीच से होके जाती हो medial skeleton is called as medial medial skeleton is called as appendicular skeleton right very good axial skeleton axial skeleton lies in the middle medial portion of the anatomical तो anatomical term क्या है जो बीच में होती है चीज़े medial medial side में जो चीज़े होती है उन्हें क्या कहते है lateral ठीक है ओके fine अब आप देखो sternum is medial to arms arms के reference में ये बीच में है दोनों arms के दोनों shoulders के बीच में है sternum for example nose is in medial in comparison to karn karn हमारे lateral है ये medial है तो karn हमारे क्या है kan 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 this is kan है ये kan हमारा क्या है ये kan हमारा nose के reference में lateral है lateral मतलब side में इसी तरीख可能 कहिसे ये need joint है ये knee joint हमारा तो ये जो knee joint है इसका जो अंदर का हिस्सफा है ये medial हिस्सा कहलाता है और यह जो side का हिस्सा होता है यह क्या कहलाता है lateral कहलाता है तो आप लोग जो है वो medial और lateral भी समझ गए आप लोग इसकी directionality superior और inferior भी समझ गए अब एक चीज और बहुत important समझ गीजिए इसके लिए सवाल आ जाता है कभी कभी या नहीं proximal and distal यह proximal or distal anatomical terms में anatomical terms में यह proximal और distal यह हमेशा limbs के लिए इस्तिमाल होता है limbs हाथों के लिए इस्तिमाल होगा और पैरों के लिए इस्तिमाल होगा बस और कहीं नहीं इस्तिमाल होगा superior किसी के लिए इस्तिमाल हो सकता है inferior किसी के लिए भी इस्तिमाल हो सकता है medial किसी के लिए भी इस्तिमाल हो सकता है lateral किसी के लिए भी इस्तिमाल हो सकता है directionality में लेकिन proximal और distal जब भी आएगा तो limbs के लिए आएगा या तो उपर के limbs के लिए आएगा या lower limbs के लिए upper limbs या lower limbs के लिए जो नहीं आएगा तो अब हम लोग भी बात करते है अशा होता है जो mental शीमिद्ञे का मतलब और यह उससे जुड़ा हुआ है जिता आगे बढ़ता जाएगा वो डिस्टल होता चला जाएगा तो fingers are fingers are distal to shoulder joint right or wrong और हिप जॉइंट आवर हिप जॉइंट इस प्रॉक्सिमल टू ग्रेटर टो पैर के अंगूठे के प्रॉक्सिमल है true yes तो अब आप समझ गया ना यह याद रखिएगा हमेशा कि proximal और distal सिर्फ limbs के लिए या तो upper limb के लिए या lower limbs से या तो shoulder से लेके उंगलियों तक और या hip joint से लेके पैरों की उंगलियों तक यहां के लिए proximal distal इस्तिमाल होता है बस ठीक है अब आईए देखिए directional terms of human body इसको हम लोग जो है वह अच्छे से समझ लेते हैं एक तो है वेंटरल इसको आपको याद करना पड़ेगा थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी देखिए मेहनत करेंगे और मेहनत करने के दो ही तरीके हैं याद करिए रिपीट करिए रिपीट करिए और सबसे इंटरेस्टिंग तरीका है रिपीट करने का help others in learning these terms जिनको या नहीं आता जिनको जरूरत है आप उनको अपने पास से दीजिए चाहे आपके पास एक ही इल्म की बात है चाहे आपके पास एक ही ग्यान की बात है आप दूसरों के साथ शेयर करिए आपके लिए द एंटिरियर इसका पोसिट्र के होता है नॉट्म में पोस्टिरियर इसको शहनलोग डॉसल भी बोलतेarez यह याद रखिय रहए गा डॉसल मतलब पोस्टिरियर एंटिरियर शीम मतलब वैंट्र लेंट्रल यह को पेट हमारे जो पेट का हिसा जीन हम मुह वह हो existent तो यह हमार direction अगर होगा तो तूर्ड रॉस्ट्राल नाक की तरफ वंट तूर्ड्स दे टे टेल टेल बोन कहते हैं यह दिखें यह टेल बोन है यह टेल बोन है इस पाइन हमारी फ्यूज रहे है और यह हमारी टेल बोन है जिसके उपर हम लोग खड़े हो के बैठ तो शीदा होना सामने स्क्रीन रखिए अपने आखों के और उसको देखिए यह तेल बोल पे रहिए यह टेल है तो टेल हमेशा जब भी टेल की तरफ होगा इंफीरियर नहीं और बागी जो है वो आपका सुपीरियर तोट्स दी हैड लेटरल अवे फ्रॉम दी मिडिल मीडियल टूर्ड्स दा मीडिल बाई लेटरल दोनों तरफ दोनों साइड में लेटरल मतलब साइड में और बाई मतलब दो तो दोनों साइड में इपसी लेटरल मतलब एक तरफ से एक साइड में मतलब इन टरंप के बारे में हम लोग आगे चलके डिसकस करेंगे तो यह हमारे पास कुछ डाइक्शनल टरंप थे जो कि हमें फिजिखल अक्टिवेटी में याद होने चाहिए यह आपको बैयो मेकेनिक्स और किंजीलोजी में बहुत काम आते हैं बैयो anatomy physiology 60-70% based subject है आपकी physical activity course का अगर आपका anatomy physiology strong है तो आपके 60-70% आपकी पकड़ मजबूत है अगर आप कमजोर है anatomy physiology में तो आपकी पकड़ धीली है जितनी धीली होती जाएगी उतनी personality down होती जाएगी आपका confidence level उतना down होता जाएगा और जितना आपका confidence level down होगा आपका output उतना ही बेकार से बेकार और बेकार होगा बेकार होगा मतलब आप humanity को contribute नहीं कर पा रहे होंगे contribute नहीं कर पा रहे होंगे तो इसका मतलब की आपकी जरूरत समाज को नहीं है तो be constructive be positive ऐसा ही positive जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था यह तारिक सर्स पीई वाले का आप लोगों देखो कैसा है black में white चमक रहा है black environment है सब कुछ है सारा महौल आपका वतावराना खराब है लेकिन उसमें क्या अच्छाई हो सकती है वो दूड़ो तारिक सर्स पीई वाले ठीक है तो यह directional terms थे हमारे अब देखिए हम लोग आईये self analysis का बहुत interesting है यह आईये हम लोग इसको discuss करते है ठीक है नहीं अब जल्दी से हम लोग करेंगे कोई किसी का देखिए यहां पर मैं आप से कह रहा हूँ self analysis किसी का किसी से कोई competition नहीं है किसी को किसी से कोई बहस नहीं है बहस सबसे जादा मुश्किल जंग सबसे जादा मुश्किल जंग अपने आप से होती है इनसानी, दूसरे से तो सवासानी से कर लेते हैं, इसी वज़े से हम दूसरे की बुराई करते रहे हैं, जब कि आपको किसी दूसरे के बारे में नहीं जानना, आपको किसी दूसरे के बारे में समझने की कोशिश नहीं करना, सिर्फ दो चीजों में कोशिश करनी हैं, दो पैसों की डीलिंग बिजनेस पार्टनर या कुछ इस तरीके का आप डील करने जा रहे या उसको उधार दे रहे तब उसके बारे में आप समझने की उसको कोशिश करिए वरना अगर यह दो चीज़े आपकी नहीं है तो आप अपने बारे में सारा सवाल करिए दूसरे के बार अग्रॉस वेस्टेज टोटल वेस्ट टोटल टोटल वेस्टेज गॉसिपिंग में टाइम बचाईए निगेटिव इनरजी है आपको निगेटिविटी से बचाके पॉजिटिविटी में लेकर क्या तो अब आईए चलिए तो अपने से कॉमपेटिशन आपको अपुद कर इस आंसर इस फॉल्स मिक्स्ट आवाजे आई फॉल्स की ज़्यादा आई ट्रू की कम आई बीटेंटिव देए किसी भी टेस्ट में हमारी प्रेपरेशन कम नहीं होती मैंने आपको पहले भी डिसकस किया था कि अगर आप साथ नंबरों से रह गए पांच नंबर से रह कि उनके सवालों के जवाब आपको आते थे लेकिन आप नहीं कर पाए क्योंकी आपका अटेंशन स्पैन पूर था कर बी इस्टर्नम जो है वह एक्सियल इसकेलेटन का हिस्सा है अच्छा नेक्स सवाल क्रेंजियम इस इंफीर्यर टू मेंडेंडेम अब इसके लिए पता ह होना जी है anatomical term में directional terms में जो है वो inferior किसको कहते हैं और superior किसको कहते हैं तो आपको पता चलिया होगा answer इसका आप लोगों ने सब ने बोला false mandible is inferior to cranium आपके jaw यह inferior है cranium से cranium superior पे है और यह inferior पे है यह नीचे है यह ऊपर ओके third question सेनर्थ रॉसेज़ similar to synovial true or false sinarthrosis is similar to synovial आप बताओ मुझे मुझे नहीं पता कुछ आरे यार मुझे तो जित्ता रटा हुआ था मैं आपको सामने उगले दे रहा हूं सारा अब आप बताओ आपने सीख लिया ना अब आप रॉस्त्रल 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 रिफर्स्टल रॉस्त्र सु यह नोस पोई तूर्ट्स नोज आ रहा है यह रॉस्ट्रल मूवम्मन तूर्ट्स नोज रॉस्पर ऊके वाट इस्केपुला इस्टू हुमरस स्कैपुला जो हुमरस के लिए है established is to 중국 तो अभ बताया आपटश्च Stellenblar इस हड़ी के लिए जो बहुन पूरी वही estebalum फीमर के लिए है राइट और रॉंग राइट और रॉंग हो रहा सनना दास अचाहे हुआ है त्रू आपके स्कैपुला में जो है वो स्कैपुला में होता है इसकैपुला में पीछे लेट मी शो इस this is scapula वो है यह पीछे ऐसे लगी हो तो पीछे दिख रहा है और यह फिर हमारा इसका यहां पर इसके एसे फिर लगा हुए और फिर हमारा इसका है तो सिकापुला जो हैожет के लिए जो इसका इसका अंसर हुआ है बटर फ्लाइशेप्ड बोन इस याद करो अथमट नहीं नहीं ऊक्य फिर क्या प्राइटल स्फिन्हान अ मी अब न स्फिन्हाइड घ्ली है एकिली सेंट लिएक्ष कॉम दूसरा भी मताओ परिंद्ध बैट Avatar सबने अंसर दिया एक साथ very good यार एकिलीज टेंडन जिसमें मुसलमान भाई बैटके नमाज पर दियान लगाते उसको वो संस्कृत में इंडियन कल्चर में उसको वजरासन कहते है ठीक है सेटल जॉइंट और कंडिलॉइट कंडिलॉइड और सदल कनीजन हो रहा है रहा है true और false okay it's false opposite is true सैडल जॉइंट हैस ग्रेटर रेंज ओफ मोशन दन कंडिलॉइट यह स्टेटमेंट प्रावल अभी चो दिया हुआ है condyloid joints has greater range of motion than subtle joints अब ये कैसे याद होगा आपको यह तो confusion है याद होगा कैसे याद होगा पका याद होगा आप जब दूसरे की help करोगे तो याद होगा अगर आप दूसरे की help नहीं करोगे चिर्फ अपने लिए याद रखोगे आप यकिन जन्ना आपके पास ये सवाल आएगा जे आरफ में आपके पास ये सवाल आएगा M.P.A.D. में आपको पढ़ाना होगा स्टूरेंट्स को इस टूरेंट्स आपकी वो पकड़ लेंगे अगल फॉराँ क्यों क्यों क्योंकि आपने दूसरों से शेयर नहीं किया था condyloid joint और saddle joint के greater range of motion में फस जाओगे अगर दूसरों की गुत्थी नहीं इसमें सुल जाई तो ठीक है नहीं ओके anterior gross anatomy अब देखिए हम लोग टेक्निकल टर्म जादा इस्तिमाल कर रहा है self analysis section में या बहुत important है यह इसका मतलब आपका development हो रहा है anterior gross anatomy is same as posterior gross anatomy and anterior gross anatomy is same as posterior gross anatomy true or false false anterior सामने की gross anatomy is similar to is same to posterior पीछे की gross anatomy ना जी आगे की gross anatomy अलग है पीछे की gross anatomy अलग है this statement is false odd one out ventral medial rostral bilateral आप बताओ इसमें क्या ventral गौर से देखो गौर से देखो ventral medial rostral bilateral सब अल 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 पे खतम हो रहे हैं सबने एक ही गुरूप बना रखा है ventral medial rostral bilateral yes odd one is bilateral यह ventral यह medial यह rostral यह सब सामने के हिस्से हैं यह सब सामने के हिस्से हैं bilateral यह यह side के हिस्से हैं odd one out okay odd one out again proximal caudal distal oh very good इसमें आप बहुते दो proximal distal proximal distal बोलते बोलते याद होगे ना यह repetition किया आपने इसलिए याद होगे आपको revise करना है revise करने में खुद भी revise करिए जाप करिए 108 बार और दूसरों के साथ discuss करिए उनकी help करिए तो आपको जो है वह अनौटमी आपकी गुलाम बन जाएगी वरना आप अनौटमी के गुलाम बने रहोगे याद रखेगा लिगमेंट्स only attach two bones सिर्फ दो बोन्स को लिगमेंट्स जोडते हैं और किसी कुछ चीज़ को नहीं जोडते आ रहे यार I am very happy with your progress I am really very happy with the progress which you are showing right now ligaments अभी तक हम यह समझते थे कि ligaments जो है वो दो हट्टियों को आपस में जोडता बस नहीं बल्कि हमको जो है वो soft tissues को भी जोडता है गर्ब के नाल गर्ब के नाल सही वर्ड है या गलत है गलत गर्ब नाल अंब्लिकल कॉर्ड है ना वो जो मां और बच्चे का relation होता है जिससे मां के पेट के अंदर बच्चा जो nutrition लेता रहता है और अगर मां को पोशन में चली जाती है या मां को कोई emergency कुछ चाहिए होता है तो बच्चा उसको उसी नाल के जरी यह वापस देता है बड़ी महीमा है उस बनाने वाले की है ना तो लीगमेंट्स है वो double layer of peritonium हमारे visceral organs को भी attach रखते हैं तो दो soft tissues को attach रखते हैं हमारे गर्ब नाल को रखता है और हमारी दो हट्डियों को भी जोड के रखता है हमारे joints को भी answer is false ठीक है नहीं ओके अभी हमारा screenshot आ गया इसका मतलब हमारा जो है वो यह खतम हो गया हमारा self analysis section खतम हो गया इस self analysis section में आपने देखा कि हमने बहुत से technical words anatomy physiology के इस्तिमाल किये और मुझे बहुत खुशी है कि आप लोग सब लोग improve कर रहे हैं यह self analysis जिसमें बहुत सारे technical terms आपने बहुत अच्छे से को लिया बहुत अच्छे से आपने लिया आईए let's off from here यहां से हम लोग खदम पर चलते हैं तो हम लोग कुरान की जो है वो कुछ वरसेस के उपर कुछ sign post पर बात करते हैं मंतरों के मालकुम ला तनासरून आखर तुम्हें क्या हो गया है जो एक दूसरे की मदद नहीं करते हैं एक दूसरे की मदद करोगे तो तुम्हारी मदद की जाएगी एक दूसरे की हिपाज़त करोगे तो तुम्हारी हिपाज़त की जाएगी यह उसूल है जिन्देगी गुजारने के अगर आपने इन उसूलों को तोड़ा अगर आपने इन उस क्या याद रखना जमीन पर केवल वही टिकाया जाएगा जो समस्त मानव जाती की भलाई का होगा जो समस्त मानव जाती टोटल मैनकाइंड के बेनिफिट की चीज़ होगी वो जमीन पर टिकाया जाएगी और जो इनसानियत के काम की चीज़ नहीं होगी उसको जो है वो जमीन से उकाड़ के फिक दिया जाएगा जैसे और्थ जब बनी थी तो आग का गोला थी लेकिन आग इनसानों के लिए अगर कंट्रोल ड़ना रहे तो नुकसान दे तो आग को खतम कर दिया जाएगा वो थोड़ा हिस्सा उसका रखा गया दबा दिया के जमीन ऐसी हमें भी मुल्डी जमें दबा दिया जाएगा अगर हम इनसानों के काम के नहीं रह जाएगे तो हमें इनसानों के काम कर रहना है टेक केर, बाइ-बाइ, टाटा, अल्लाहाफिज, नमस्ते, तारिख सर्स, पीई वाले, थैंक यू वरी मुच.